आ, सभी का यहाँ हार्दिक स्वागत, अभिवादन, अभिनंदन। और ये जो हम लोगों की सात दिवसीय वर्कशॉप रिसर्च विषय पे चल रही है शोध पर, आज इसका सेकेंड डे है। और ये Indian Sociological Society के मार्गदर्शन पे है। और सात स्टेट्स, सेवन स्टेट्स इसमें कोलाबरेट कर रहे हैं। आज इसका चूंकि सेकेंड डे है, आज इसको यूपी सोशियोलॉजिकल सोसाइटी कंडक्ट करा रहा है। हमारे बीच श्री राम स्वरूप मेमोरियल यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर पद पे कार्यरत डॉक्टर श्वेता शुक्ला जी हैं। श्वेता जी से अनुरोध है आज के लेक्चर्स को कंडक्ट करें। श्वेता जी प्लीज।
धन्यवाद अंशु मैम। नमस्कार, good evening. I welcome you all to the second day of the seven seven day national workshop on युवा समाज वैज्ञानिकों में गुणवत्तापरक शोध। आज के दौर में ये एक बहुत ही गहन विषय हो चुका है। It is a very relevant topic in contemporary times. इसी वजह से Indian Sociological Society UP समाजशास्त्र ने इस विषय को इस प्लेटफॉर्म पे लाने का प्रयास किया है। इस प्रयास में हम आज शुक्रगुजार हैं प्रोफेसर श्रुति तांबे मैम का, जिन्होंने आज अपने पूरे इतने वर्षों के एक्सपीरियंस को हमारे साथ साझा करने के लिए मैम आज तैयार हुई हैं। Thank you so much ma'am. Professor Shruti Tambe ma'am, head department of sociology, Savitribai Phule University Pune, director centre for advance studies, Savitribai Phule University Pune. Ma'am शुरू से ही समाजशास्त्र और समाजशास्त्रीय अध्ययनों को आगे बढ़ाने में प्रयासरत रही हैं। मैम के प्रयासों से आज भारतीय समाजशास्त्र अंतर्राष्ट्रीय प्लेटफॉर्म पे नई ऊंचाइयों को छू रहा है। मैम जो हैं आज के दौर में सामाजिक आंदोलन, सा, सामाजिक संस्कृति, सामाजिक असमानता जैसे गहन मुद्दों पर अध्ययन करती हैं, पठन पाठन का कार्य करती रहती हैं। इनके प्रयासों से भारतीय समाजशास्त्र और इंटरनेशनल सोशियोलॉजिकल एसोसिएशन में समाजशास्त्र एक नई ऊंचाइयों को लगातार छू रहा है। मैम, आप आज के युवाओं के लिए एक प्रेरणा है, एक प्रेरणा का स्रोत हैं। Thank you ma'am कि आपने हमारा इनविटेशन एक्सेप्ट किया और आज आप अपने एक्सपीरियंस को, अपनी टीचिंग्स को, अपनी लर्निंग्स को, जो कि आपने इतने हार्डवर्क, इतने डेडिकेशन, इतने डिवोशन से प्राप्त किया है, वो आज आप हमारे साथ शेयर करेंगी। Professor Shruti Tambe ma'am, we welcome you. हम आज आपका स्वागत करते हैं। Thank you ma'am.
Thank you Shweta ji. आपने बड़े उदारता पूर्वक मेरा परिचय दिया और आ, मैं डॉक्टर अंशु केडिया जी का भी आभार प्रकट करूँगी। यूपी सोशोलॉजिकल सोसाइटी आज का दिन पूरा संचालित कर रही है और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि Indian Sociological Society ने ये सात दिवसीय राष्ट्रीय कार्यशाला आयोजित करी है, जो युवा समाज वैज्ञानिकों में गुणवत्तापरक शोध इस विषय पर है। मैं खुद एक मराठी माध्यम की प्रशाला से आती हूँ, मराठी मीडियम की छात्रा हूँ। मैं जानती हूँ कि विश्वविद्यालय में आने के बाद जब अंग्रेजी से हमारा पाला पड़ता है हायर एजुकेशन में, तब बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। लेकिन इतनी कठिन भी चीज नहीं है, क्योंकि आप तो जानते हो भारत में हमेशा से अनुवाद का काम चलता आया है। अंतर भारती महाराष्ट्र के साने गुरुजी ने एक संकल्पना दी थी कि हमारी हर हर क्षेत्र की जो भाषा है वो मानो हमारी माँ है और हमारे पड़ोसी क्षेत्र की जो भाषा है वो माने हमारी मौसी है। तो ये माए और मौसी वाला रिश्ता जो है वो भारतीय भाषाओं में हमेशा से रहा है और सदियों से संस्कृत, पाली, अर्धमागधी, नागरी और फिर मराठी, उड़िया, अवधी, हम तो जानते हैं मैथिली, ये सारी भाषाएँ, मलयालम, इन सारी भाषाओं में अनुवाद चलते रहे थे। जब अंग्रेजी नहीं थी बीच में तब भी चल रहे थे। तो आज मैं इतना ही कहूँगी शुरू में कि अंग्रेजी से कोई ना डरे और किसी भाषा का हमने परहेज भी नहीं करना चाहिए और किसी भाषा को हमने सर पे भी नहीं सड़ा चढ़ा के रखना चाहिए। आज मैं हिंदी में मेरी बात रखने का एक तरह से साहस कर रही हूँ। अगर कोई चूक भूल हो जाए तो माफ करिएगा। ये भाषा भारती का सिलसिला, संवाद का सिलसिला जारी रहे, इसी की प्रार्थना में मैं मेरे आज का जो विषय मुझे निहित करके दिया है उस पर मेरी बातें रखती हूँ। मुझे बताया गया है कि मैं आ, जो पहला चरण संशोधन का होता है किसी भी अनुसंधान प्रक्रिया का, और जो दूसरा चरण होता है, पहला चरण होता है समस्या सूत्रण या तो समस्या की परिभाषा करना। अनुसंधान के लिए जो भी समस्या हमने आ, पक्की कर ली है, जिसका चयन हमें करना है, वो हमें परिभाषित करनी पड़ेगी। उसका हमें समाजशास्त्रीय भाषा में एक बार व्याख्यांकित करके फिर आगे हम ले जा सकते हैं। तो शोध समस्या का चयन कैसे किया जाए, ये पहला मुद्दा है। और जो पहला चरण भी होता है अनुसंधान का, स्टेप्स इन रिसर्च में फर्स्ट स्टेप होता है, और सेकंड स्टेप लिटरेचर रिव्यू जो है साहित्य का पुनरावलोकन, साहित्य का पूरा एक समीक्षा पूर्वक अध्ययन करके उसके बलबूते पे अपना अनुसंधान आगे बढ़ाना, इन दो मुद्दों पे बात रखने के लिए मुझे बताया गया है। अपना ये जो दिया हुआ विषय है, ये शुरू करने से पहले मैं आ, कुछ प्रास्ताविक तौर पे मेरे आ, कुछ मत रखूँगी, कुछ मेरी टिप्पणी करूँगी और फिर मैं आगे चलूँगी। इसमें पहला ही मुद्दा मैं ये आपके सामने रेखांकित करना चाहती हूँ कि देखिए, ऑगस्ट कॉम्ट इस फ्रेंच छात्र ने, एक युवा ने समाजशास्त्र विषय का निर्माण किया और ये निर्माण उन्होंने इस पर्व में किया जब फ्रांस में राजनैतिक स्तर पे बहुत उथल-पुथल चल रही थी। फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद का माहौल था, नेपोलियन के दरबार में बड़ी कश्मकश हो रही थी और फ्रेंच रेवोल्यूशन जिसने एक तरह से फ्रेंच समाज को मूलगामी तरीके से पूरा हिला दिया था, उसका परिणाम स्वरूप समाज बिखरने की आशंका बड़े-बड़े दार्शनिक जता रहे थे। और ऐसे समय में ऑगस्ट कॉम्ट ने ये कहा कि समाज आगे बढ़ना चाहिए, बदलाव ये एक नैसर्गिक चीज है, ये एक प्राकृतिक चीज है, वो होनी ही चाहिए, लेकिन बदलाव किस दिशा में जा रहे हैं, कहीं समाज बिखरेंगे तो नहीं। ये मद्देनजर रखते हुए उन्होंने समाजशास्त्र, इस नए शास्त्र का निर्माण किया। हम कभी ये ना भूलें कि एक तरफ इसमें एक खोज थी कि ब्रह्मांड का अर्थ लगाया जाए, और अगर आप याद करोगे तो उपनिषदों में भी भारत में ये भावना है, मैं कौन हूँ, मैं यहाँ क्यों हूँ, मैं इस काल में क्यों हूँ, और मेरा और इस ब्रह्मांड का नाता रिश्ता क्या है। ये सवाल दार्शनिकों ने ही नहीं, सामान्य जनों ने भी हजारों सालों से खुद से पूछा है और उस सवाल के जवाब ढूंढते ढूंढते ही अनेक महाकाव्य रचे गए, अनेक सिद्धांत रचे गए, फिजिक्स के हो, चाहे एंथ्रोपोलॉजी के हो, चाहे सोशियोलॉजी के हो, चाहे हिस्ट्री के हो, चाहे जियोलॉजी के हो, ये सारा जो अनुसंधान हुआ है इसके मूल स्वरूप ये सवाल हमेशा रहा है, मैं कौन हूँ और मेरा और ब्रह्मांड का नाता रिश्ता मैं कैसे जानूं, कैसे समझ लूं। तो आज जो भी शोधकर्ता, युवा शोधकर्ता ये भाषण सुन रहे हैं, उन्हें मैं ये याद दिलाना चाहूंगी कि ऑगस्ट कॉम्ट का समाजशास्त्र हमें दो चीजें सिखाता है। एक, हमारा अनुसंधान समाज के बिखराव के लिए नहीं है, समाज के उन्नयन के लिए है। और इस उन्नयन के जो मायने हैं, इस उन्नयन के जो आधार है, वो होने चाहिए करुणा, शील, प्रज्ञा, मैता, इस जैसे मानुषता बढ़ाने वाले आधार, न कि एक नस्ल का किसी सब पे हावी हो जाना, एक धर्म का किसी सब पे हावी हो जाना, एक राष्ट्र का सबको ध्वंस कर, करना और युद्ध में आ, सबको खींचना। इसलिए सामाजिक बदलावों की पक्ष में समाजशास्त्र नहीं खड़ा है। समाजशास्त्र अधिक करुणा, अधिक मानुषता, अधिक मानवता इसके लिए और शांति और अन्याय का विनाश इसके लिए समाजशास्त्र का पूरा जो है वो इतिहास रहा है। और ये मन में रखकर आप अगर आपके समाजशास्त्र की शुरुआत करेंगे, अनुसंधान की शुरुआत करेंगे, तो ध्यान में रखिएगा कि ऑगस्ट कॉम्ट का समाजशास्त्र पाँच गुणों से युक्त था। वो अनुभववादी था, समाजशास्त्रीय था, विश्वकोशात्मक था, यानी किसी भी विषय का परहेज नहीं था। कोई भी विषय जो मानवीय समाज और मानवीय अस्तित्व के लिए मायने रखता है, महत्वपूर्ण है, वो समाजशास्त्रीय अनुसंधान के लिए उन्होंने लायक समझा। वैज्ञानिक दृष्टिकोण सबसे बड़ी चीज, तर्क के आधार पर, बुद्धि के आधार पर, विज्ञान के आधार पर निष्पक्षता लेकर अपनी बात रखना, इसे समाजशास्त्र कहते हैं। समाजशास्त्रीय अनुसंधान की ये एक तरह से प्री कंडीशन है कि आप ऑब्जेक्टिव तरीके से, निष्पक्ष तरीके से विज्ञानवादी होकर ही काम करेंगे, नहीं आप किसी पूर्वग्रह से ग्रसित होकर अपना काम रखेंगे। और प्रगतिशीलता, कॉम्ट का समाजशास्त्र एक प्रगतिवादी समाजशास्त्र था, ये भी हमने ध्यान में रखना चाहिए। कर्मठवाद उसे उन्हें वर्जित था। और ये सब ध्यान में रखते हुए जब आप अपने अनुसंधान की ओर देखें तो पहला मुद्दा आता है अपनी समस्या निहित करना, अपनी समस्या निश्चित करना। ये करते हुए आप कैसे करोगे? हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में हम बहुत सारे अवलोकन करते जाते हैं, बहुत सारी ऑब्जर्वेशंस रहती हैं। उन्हीं ऑब्जर्वेशंस से हमारे मन में कुछ ख्याल आते हैं कि ये क्यों हो रहा है, इसका मैं मुझे जड़ ढूंढना है, मुझे इसके कारण ढूँढने हैं, और फिर एक सफर शुरू हो जाता है। लेकिन वहाँ से एक वैज्ञानिक तौर पे समस्या तक आना ये एक सफर है, एक वैज्ञानिक सफर है, और इसके लिए हमें कुछ रियाज की जरूरत है। वो किस चीज का होगा? पहली चीज मैं सारे युवा शोधकर्मियों को बोलूँगी, जो मैं खुद भी आ, हमेशा करती हूँ और सबको बोलती हूँ कि करना चाहिए। इंटरनेशनल सोशोलॉजिकल एसोसिएशन ISA की वेबसाइट पे आप हमेशा पाओगे कि सोशोलॉजी की जो उपशाखाएँ हैं वो आज के दौर में कौन सी उपशाखाओं में किस तरह का अनुसंधान हो रहा है, इसका एक पूरा आलेख एक नजर में आपको ISA की वेबसाइट पे मिलता है। तो ISA की वेबसाइट पे आप जब जाओगे तो आप पाओगे रिसर्च कमिटीज का एक पूरा ब्यौरा, और रिसर्च कमिटीज के ये ब्यौरे से आप अंदाज लगा सकते हो कि 21वीं सदी में सबसे महत्वपूर्ण, सबसे ध्यान खींचने वाले मानवीय जीवन के आयाम कौन से हैं, और उन आयामों पर एक कटाक्ष डालिए, समझ लीजिए कि उस हर शाखा में, उपशाखा में कौन से बड़े वैज्ञानिक काम कर रहे हैं, कौन से समाजशास्त्री, किस देश से, किस क्षेत्र से क्या उनका योगदान चल रहा है। और इसके आधार पर मैं एक आपको इसके लिए एक उदाहरण दूंगी। जैसे आजकल आपकी पीढ़ी जीपीएस के आधार से ही पता ढूंढती है कहीं भी जाना हो तो। तो आप जब एक विषय आपके मन में आए तब जीपीएस के तौर पे आपने उपशाखाओं का पूरा ब्यौरा, पूरा विश्लेषण करने की आवश्यकता है। जैसे मैंने ISA का उदाहरण दिया, तद्वत Indian Sociological Society की वेबसाइट पे आप जाइए, आप पाओगे कि रिसर्च कमिटीज का ब्यौरा वहां भी है, और जो रिसर्च कमिटीज वहां बताई गई हैं, वहां जो नाम गिनाए गए हैं, जो लोग उन रिसर्च कमिटीज का काम देखते हैं, उनके नाम आप ढूंढिए, उनका लिखा हुआ साहित्य आप ढूंढिए, और वो आपका जीपीएस साबित होगा। इससे क्या होगा? इससे आपको उस उपशाखा में जो सिद्धांत है, उस उपशाखा में जो क्रिया प्रणाली है, मेथडोलॉजीज हैं, जो तकनीक है, जो टेक्निक्स यूज किए जाते हैं, ये रेडीमेड मिल जाएगा। और इस रेडीमेड ज्ञान से फिर आप एक अच्छे बलबूते पर खड़े रहकर अपना अनुसंधान कर पाओगे। मेरा तीसरा प्रास्ताविक जो एक रिमार्क है, टिप्पणी है, वो ये कि जब भी हम अनुसंधान करते हैं तब कभी ये ना भूलें कि हम सिर्फ आज के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम कल के बारे में भी बात कर रहे हैं। किसी भी अनुसंधान में ये ध्यान रखिएगा कि आज के साथ कल का ब्यौरा, कल का संदर्भ, कल का विश्लेषण होना बहुत जरूरी है। यहाँ मैं ये कह रही हूं कि वर्तमान और भविष्य दोनों की अहमियत बराबर किसी भी अनुसंधान में रहती है। कोई भी अनुसंधान प्रकल्प जो होगा वो तभी ठीक से कार्यान्वित हो सकता है जब भविष्य का एक आदर्श लोक, एक परिकल्पना, एक आदर्श की स्वप्न की परिकल्पना आपके मन में हो, और आज का वास्तव, आज का यथार्थ और स्वप्नलोक भविष्य का, इन दोनों संदर्भ बिंदुओं के बीच में आपका अनुसंधान का सफर चले। यही आपके अनुसंधान को अधिक अर्थपूर्ण बना देगा।
तीसरी और आखिरी बात मैं बनाना बतानी ज़रूर समझती हूँ कि आज का जमाना कॉम्त का जमाना नहीं है। कॉम्त के जमाने में सोशोलॉजी के दायरे में ही सारा काम चल रहा था और आज के जमाने में interdisciplinarity, multi disciplinarity, beyond disciplines, ये सारी चर्चाएँ हम लोग सुन रहे हैं। The new discourses are that of multidisciplinarity, interdisciplinarity and so on. And therefore, आज के जमाने में जब आप पढ़ाई करोगे, अनुसंधान करोगे, तो सिर्फ सोशोलॉजी की किताबें लेकर, सोशोलॉजी के पीएचडी थीसिस पुराने वाले देखकर आपका काम नहीं चलने वाला। आपको विद्या शाखा की सीमाएँ लांघ कर एक बहुत बड़ा आ, पट, वर्णपट मानो आपके सामने रखना पड़ेगा। पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है, इकोनॉमी में क्या हो रहा है, डेमोग्राफी में क्या बदलाव आ रहे हैं, भारत में वृद्धों की संख्या बढ़ रही है, युवाओं की संख्या बढ़ रही है, क्या हो रहा है, कौन से बदलाव आ रहे हैं इसमें, ये सारी चीजें आपको भांपनी पड़ेगी। ये आप नहीं कह सकते मैं तो सोशोलॉजिस्ट हूं, मुझे तो नहीं पता। क्लाइमेट चेंज की वजह से आज बहुत सारी चीजें बदल रही हैं। जैसे आने वाले समय में वैज्ञानिक हमें चेतावनी दे रहे हैं बार बार, आने वाले समय में परिस्थितिकीय इतने बदलाव संभव होते हैं कि फ्लैश फ्लड्स और आ, बहुत गर्मी, जो दिल्ली में पिछले तीन चार दिनों से लोग कह रहे हैं, बहुत गर्मी, अचानक से तपना भूमंडल, ये सब होगा और इससे कुछ नए जनुकीय बदलाव भी आ सकते हैं, कुछ नए आप जानते हो डिजीजेस भी निकल सकते हैं। सो आरोग्य के बारे में, चिकित्सा के क्षेत्र में बहुत सारे बदलाव आ सकते हैं। तो विद्या शाखा के परे जाकर ट्रांसडिसिप्लिनरी, इंटरडिसिप्लिनरी सोच आपकी होना बहुत ही आज अर्जेंट नीड है। अब मैं मेरे पहले वाले मुद्दे पर आती हूँ जो मुझे दिया गया है, समस्या सूत्रण। अब ये तो हमने बात कर ली कि कौन-कौन सी बातें ध्यान में रखनी है, समाजशास्त्र का इतिहास, सिद्धांत और उपशाखा, उपशाखा की हिस्ट्री, ये तो सारा हो गया। फिर भविष्य का एक स्वप्नलोक और यथार्थ का जो भी हमें वास्तव का जो भी चित्र दिखता है वो। अब एक चीज इसमें आएगी कि जब आपके मन में कोई सवाल आता है तो शायद वो अपनी एक पोजिशनैलिटी से आता है, आपकी जातिगत, आपकी वर्गगत, आपकी आर्थिक परिस्थिति, आपकी जाति, आपकी धार्मिक पहचान, आपका क्षेत्रीय जो भी है पृष्ठभूमि, कहाँ से आते हो आप, फिर आपकी भाषा, आपकी पहचान के जो सारे पहलू हैं, लिंग भाव, लैंगिकता, सो ये सारे मुद्दे लेकर आप किसी भी समस्या के बारे में सोचते हो। लेकिन अनुसंधान के लिए वैज्ञानिक दृष्टि से जब इसकी परिभाषा करनी है, व्याख्यांकित करना है, तब आपको इन सारी आइडेंटिटी, सारी पहचानों से बाहर निकलकर फिर से उस समस्या की तरफ देखना होगा, उसकी परिभाषा करनी होगी। और ये प्रयास सेल्फ के परे जाकर साइंटिफिक पर्सपेक्टिव में खुद को ढालना है। ये बहुत आ, आसान भी नहीं है। There is an effort that you will have to do on your part. ये रियाज की बात है। मेरी जाति, मेरा धर्म, मेरी लैंगिकता, मेरी पहचान, इससे बाहर आकर मुझे देखना पड़ेगा आ, मेरे से बिल्कुल अलग जिनकी पहचान है, जिनकी परिस्थिति है, उनकी नजर से भी उस समस्या को देखने का रियाज मुझे करना है। और उसके बाद ही मैं क्या कर सकूंगी, मैं उस समस्या को कभी मेरी नजर से, कभी किसी बहुत गरीब व्यक्ति की नजर से, कभी कोई बहुत अमीर व्यक्ति की नजर से, कभी एक सत्ताधारी व्यक्ति की नजर से, कभी सत्ता विहीन व्यक्ति की नजर से, पिछड़े की नजर से, अगले की नजर से मुझे देखना पड़ेगा। ग्रामीणी क्षेत्र से, शहरी क्षेत्र से ये कैसी दिखेगी समस्या, इसके मायने क्या होंगे, इसके पहलू क्या होंगे, और उसके बाद मुझे साइंटिफिक लैंग्वेज की ओर बढ़ना पड़ेगा। फिर बारी आएगी मेरी समस्या मैं एक वाक्य में परिभाषित करूं, और जो जो शब्द मैं उसमें चुनूंगी उस हर एक शब्द का एक वजन सोशियोलॉजी में प्री डिसाइडेड होगा। They will be concepts. समस्या सूत्रण का सबसे अहम नियम है वो कंसेप्चुअल लैंग्वेज में आनी चाहिए। संकल्पनात्मक परिभाषा में समस्या सूत्रण होगा, तभी जो आप लिख रहे हो वो बाकी यूनिवर्सिटीज के लोग, आपके एग्जामिनर, आपके पाठक, आपके पब्लिशर समझ पाएंगे। दुनिया के बाकी कोनों से भी लोगों को समझेगा कि आप क्या कह रहे हो। अगर आप मैथिली का ही एक शब्द लेके जाओगे और उसका अगर ट्रांसलेशन नहीं दोगे, किसी को नहीं समझेगा आप क्या कह रहे हो। मराठी शब्द का मैं इस्तेमाल कर सकती हूँ समस्या सूत्रण में, लेकिन मुझे वहां स्टार डाल के, एस्ट्रिक डाल के मुझे उसका एक अर्थ देना पड़ेगा पारिभाषिक अंग्रेजी में।
तो ये थर्ड स्टेप मैं अब कह रही हूँ आपको, आपका समस्या सूत्रण परिभाषित करना पड़ेगा कॉन्सेप्चुअल लैंग्वेज में, संकल्पनाओं की परिभाषा में समस्या फिर से लिखिए, दो वाक्य लिखिए उसके, और फिर वो फिर से एडिट करते रहिए। संक्षेप में उसको आपको पाँच या छह शब्दों तक ही सीमित करना है। समस्या सूत्रण जब करोगे तब ये ध्यान रहे, कुछ लोगों के प्रपोजल्स आते हैं पीएचडी के, तो उनका टाइटल रहता है दो दो सेंटेंस, बीस बीस शब्द उसमें रहते हैं। It's a bad strategy. You have to make it very abstract and you have to make it precise. अमूर्त हो और छोटा हो, संक्षिप्त हो, ये ध्यान में रहे आपके। और इसके लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा। आपको बहुत सारे पीएचडी थीसिस, अच्छे जाने माने लेखकों की किताबें आपको पढ़नी पड़ेगी और ये मन ही मन में आपको रियाज करना पड़ेगा कि टाइटल कैसा हो, मैं किस तरह का टाइटल दे सकूँ। और एक बात मैं बताऊँ, अच्छे टाइटल्स सिर्फ सोशोलॉजी की कंसेप्ट से नहीं आएँगे। आपको अच्छी फिल्में देखनी पड़ेगी, अच्छी किताबें, अच्छे नॉवेल्स पढ़ने होंगे, आपको कविता का प्रेमी होना पड़ेगा, तभी आपके टाइटल्स बहुत अच्छे बन सकते हैं। मुझे अभी बात करते करते याद आया, एक मुझे बहुत ही अच्छा लगने वाला टाइटल है, आशीष नंदी की किताब है, the intimate enemy. The intimate enemy ये नाम उन्होंने दिया है। ब्रिटिश औपनिवेशिकतावाद के दौर में गांधी जी क्या लिख रहे थे और भारत का, भारत, भारतीय समाज की आत्मा और पाश्चात्य सभ्यता का आक्रमण, इसका एक पूरा जो कन्फ्रंटेशन है उसके बारे में इस किताब में आशीष नंदी लिखते हैं और टाइटल देते हैं द इंटीमेट एनिमी, बहुत ही नजदीकी रहने वाला एक शत्रु। तो देखिए इस तरह से मैं बोल रही हूँ, your title should be poetic. Poetry पढ़िए, कविताएँ पढ़िए, फिल्में देखिए, गाने गाइए। जिंदगी के सारे रंगों में जो भी अनुसंधान करना चाहता है उसको खुद को ढालना होगा, उसे नॉवेल्स पढ़ने होंगे। जो मेरा आयुष्य नहीं है, जो जीवन मेरा नहीं है, उस जीवन से वाकिफ होना पड़ेगा, तभी जाके हमें कुछ अच्छा अनुसंधान की दुनिया में लाने का अवसर प्राप्त हो सकता है। अब मैं मेरे अगले मुद्दे की ओर जाती हूँ और वो है अनुसंधान के कई प्रकार होते हैं, हम लोग जानते हैं। एक प्रकार हो सकता है पुस्तकों पर आधारित अनुसंधान, secondary source analysis, research that is based on secondary data, secondary source analysis.
आप ये पाओगे कि कॉम्त के काल से कहीं ना कहीं प्रत्यक्षवाद का जो एक डोमिनेंस है वो हमारे मन पे है। सोशोलॉजी और सोशोलॉजिस्टों की जो सोच है वो कहीं ना कहीं प्रत्यक्षवाद के पिंजरे में कैद है। Positivism has caged sociological imagination, that is a dominant paradigm. इसका परिणाम ये हुआ है कि हर नए शोधार्थी को ये लगता है फील्ड वर्क करना है, फील्ड वर्क पे जाऊंगा, फील्ड वर्क पे जाऊंगी, और जैसे ही प्रपोजल एक्सेप्ट होता है पीएचडी का, दो महीनों में हम लोग फील्ड पे जाने की सोचते हैं। लेकिन ये असलियत नहीं है। एक प्रत्यक्षवाद ये एक फोर्स है, एक प्रवाह है, लेकिन और अन्य प्रवाह भी हैं। फेमिनिस्ट रिसर्च मेथोडोलॉजी, फेनोमेनोलॉजी, प्रघटना शास्त्रीय पद्धति, क्रिया प्रणाली, स्त्री नारीवादी या स्त्रीवादी कार्य प्रणाली, या लोक पद्धति शास्त्रीय क्रिया प्रणाली, ये अलग अलग अंतरक्रियात्मक क्रिया प्रणाली, अलग अलग तरह से आप अनुसंधान कर सकते हो। अभी आप जानते हो हाल ही के कुछ सालों में आधुनिकोत्तरवाद, पोस्ट मॉडर्निस्ट थियरी भी आ चुकी है, पोस्ट मॉडर्न मेथोडोलॉजी और अलग तरीके की है, पोस्ट कॉलोनियल मेथोडोलॉजी, और मैं जिस फील्ड में आजकल काम कर रही हूँ पिछले कुछ सालों से, डी कॉलोनियल मेथोडोलॉजी। तो प्रत्यक्षवाद का पिंजरा अगर आप छोड़ोगे तो बाकी बहुत सारे धारा प्रवाह आपको दिखेंगे। बहुत सारी धाराएं बह रही है सोशोलॉजी में, वाकिफ होइए उनसे। एक ही दिशा में मत जाइए कि मैंने आ, समस्या सूत्रण कर लिया, हाइपोथीसिस रच लिया, फिर मैंने सर्वे क्वेश्चनियर किया, फिर मैंने सर्वे किया, फिर कंक्लूजन निकाला और लिख के दे दिया। ये हो गया पॉजिटिविस्ट क्वांटिटेटिव मेथोडोलॉजी का एक पूरा प्रारूप। लेकिन इसे छोड़कर बाकी प्रतिमान भी हैं। तो अभी जो मैं कहने जा रही हूं उसमें दो चीजें हैं। समस्या सूत्रण के बाद आपको दो चीजें करनी पड़ेगी। अगर आप क्वांटिटेटिव रिसर्च करने वाले हो तो आपको हाइपोथीसिस लिखने पड़ेंगे, परिकल्पना, गृहीत कृत्य आपको लिखना पड़ेगा, अभिकल्पना आपको तैयार करनी पड़ेगी, और आपको कॉन्सेप्ट्स लेने पड़ेंगे पड़ेंगे जो इंडिकेटर बेस्ड हैं, मेजरेबल कॉन्सेप्ट्स विथ इंडिकेटर्स जिसका मापन हो सके that can be measured so अगर आप क्वांटिटेटिव रिसर्च करना चाहो तो समस्या सूत्रण के बाद hypothesis and concepts that can be measured ये आपका रास्ता रहेगा। अगर आप क्वालिटेटिव रिसर्च करना चाहो तो ये रास्ता नहीं होगा। आप क्या करोगे? आप समस्या सूत्रण के बाद रिसर्च क्वेश्चंस अनुसंधान के लिए जो पायाभूत है, ऐसे बेसिक क्वेश्चंस आप लिखोगे, जो आपके अनुसंधान के विषय का पूरा ब्यौरा कर पाए और उसकी पूरा उसका स्कोप कवर पाए, कर पाए। इस तरह के रिसर्च क्वेश्चंस, दो क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन या तीन क्वेश्चंस, ज़्यादा से ज़्यादा तीन सवाल, ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ़ तीन अनुसंधान सवाल आपने रखने चाहिए, कम से कम एक, ज़्यादा से ज़्यादा तीन। हाइपोथीसिस क्वांटिटेटिव में वो अलग है। फिर इन रिसर्च क्वेश्चंस को मद्देनजर रखते हुए या हाइपोथीसिस को मद्देनजर रखते हुए आपको लिटरेचर रिव्यू करना है। और अब मैं मेरे भाषण के अंतिम चरण में जा रही हूँ, लिटरेचर रिव्यू। साहित्य का अवलोकन, साहित्य का पूरा एक मूल्यांकन करना। हमारे पहले जिन लोगों ने काम किया है, जिन लोगों ने रिसर्च किया है, उन्होंने क्या लिखा था इस विषय के बारे में, ये जाने बगैर आगे जाना संभव नहीं। In scientific research it is a must कि आपसे पहले लोगों ने क्या पढ़ा है, क्या जाना है, क्या पाया है यथार्थ, उनका यथार्थ क्या था, ये देखे बगैर आप आगे नहीं निकल सकते। अगर मैं साहित्य के पुनरावलोकन का आपको ब्यौरा दे सकूँ, आपको उसकी एक व्याख्या दे सकूँ, तो वो ऐसी है कि एक आलोचनात्मक संक्षेप में बहुत सारे मौजूदा साहित्य को लिख डालना। ये एक ऐसे है, लॉन्ग एसे, जिसमें आप डिटेल्ड नोट्स करोगे। पूरा जो फ़ील्ड है आपका, जो उपशाखा है आपके टॉपिक की, समस्या की, वो पूरी छानोगे आप। सारी दिशाओं से उसके पूरे, पूरी तहे उसकी आप देख लोगे, नापोगे। और फिर जिस जिसने उसमें योगदान दिया था उसकी समरी और असेसमेंट और इवैल्यूएशन, ये तीनों चीजें आप करोगे। इसी को हम कहते हैं आलोचनात्मक पुनरावलोकन, साहित्य का पुनरावलोकन। ये पुनरावलोकन हम एक नजरिए से करते हैं, एक फ्रेमवर्क से करते हैं, एक दृष्टिकोण से करते हैं। कौन सा नजरिया? मेरे रिसर्च क्वेश्चंस, ये मेरा चश्मा होगा। मेरे हाइपोथीसिस, क्वांटिटेटिव अगर आप काम कर रहे हो तो संख्यात्मक अनुसंधान में आप ये देखोगे कि मेरा हाइपोथीसिस का नजरिया जो भी होगा उसी से मैं आ, सारा साहित्य देख लूंगी। सो, आपको बहुत ज्यादा इधर उधर घूमने की जरूरत नहीं है। You have to be focused. बिल्कुल दिग्दर्शित तरीके से आप आगे बढ़ोगे और एकदम आपका फील्ड पक्का रहेगा। स्टेप बाय स्टेप आपको आगे जाना पड़ेगा। कुमार नाम के <coughs> विद्वान हमें ये बताते हैं कि जब भी कोई छात्र अनुसंधान करने की सोचे तो दो कौशल उनके पास एकदम महत्वपूर्ण है कि वो अगर कौशल नहीं है तो वो आगे बढ़ नहीं पाएंगे। Which skills are these? And he says there are two skills, information search, जिसको आजकल डेटा माइनिंग भी बोला जाता है, लिटरेचर माइनिंग भी बोला जाता है। तो सूचना का शोध लेना, कहीं भी मिले सूचना के लिए आपके कान और आपकी आंखें तरसनी चाहिए। आपका जो विषय है, आप रास्ते पे चल रहे हो, दो शॉपकीपर्स की बात सुन रहे हो, तब भी आपका विषय का अगर कोई शब्द आता है तो आपके कान खींचे जाने चाहिए। आपकी आंखों के सामने कुछ भी चल रहा है, आपको आपका अनुसंधान का विषय हमेशा अट्रैक्ट करेगा। अगर आप दिल से रिसर्च कर रहे हो, एपीआई के लिए और सिर्फ पगार के लिए नहीं कर रहे हो, एक पैशन अनुसंधान में जो कहा जाता है कि मैं कौन हूं, ये ब्रह्मांड क्या है, ये पैशन है, जानने की पैशन। और वो अगर होगी तो आप कहीं भी चलो फिरो, किसी शादी में जाओ, आपकी फैमिली में कुछ हो रहा है, आप अपने दफ्तर में हो, आप बस स्टैंड पे खड़े हो, आपको आपका समस जो भी आपकी अनुसंधान समस्या है वो दिखेगी ही दिखेगी, वो पुकारेगी आपको। आपके कान उतने सतर्क होने चाहिए। तो लिटरेचर रिव्यू में सारे सोर्सेस आते हैं, किताबें आती हैं, जर्नल्स आते हैं, फिर पॉपुलर मैगजीन्स भी आती हैं, गृह शोभा भी आएगा, फेमिना भी आएगा, हाँ, पुलिस टाइम्स भी आएगा, उसमें बस स्टॉप पे मिलने वाले सारे अखबार और पत्रिकाएँ भी आएगी, जो बिल्कुल लोकप्रिय अखबार, लोकप्रिय पत्रिकाएँ हैं, और इंटरनेट और इलेक्ट्रॉनिक जर्नल्स, एब्स्ट्रैक्ट्स वो भी आएँगे, इन्वेंट्रीज, एनसाइक्लोपीडिया, ये सब आएगा। और हम ये भी जानते हैं कि इसकी स्टेप्स क्या होंगी, ये भी हम देखेंगे। लेकिन उसके पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि कुमार, जो मैंने अभी उनका जिक्र किया था, इस विद्वान की नजर से साहित्य के पुनरावलोकन के तीन प्रकार्य कौन से हैं। पहला प्रकार्य है साहित्य का पुनरावलोकन हमारा जो रिसर्च क्वेश्चन है, अनुसंधान प्रश्न है, उसे साफ कर देता है, उसकी सारी परतें खोल देता है, उसकी जड़ें हमें दिखाता है और हमारा ध्यान पूरा केंद्रित कर देता है। From the literature review we know what are the most important issues, concepts and the history of it. किसने क्या बोला, कब क्या देखा था, किस विषय के बारे में कब पता चला। अगर आप विमेन्स लेबर के बारे में बात कर रहे हो तो आपको ये पता चलेगा कि भारत में उन्नीस सौ नब्बे के दशक में जो नारीवादी अर्थशास्त्री महिलाएँ थी, उन्होंने पहली बार ये भारत सरकार को बताया कि आपकी सेंसस क्वेश्चनेयर में एक गलती आ रही है। आप औरतों को पूछ रहे हो, आप क्या, आप काम क्या करती हो, क्या आप काम करती हो? और जब ये सवाल किसी भी भारतीय नारी को पूछा जाएगा, वो कहेगी नहीं, क्योंकि अपने घर परिवार के लिए वो जो भी करती है, चूल्हा जलाती है, बाहर जाके लकड़ी छीन कर, बीन कर लाती है, अपनी गाय बकरी उसे चराने के लिए ले जाती है, भैंस को चराने के लिए ले जाती हैं, अपने खेत में थोड़ा काम कर लेती हैं, और वो जो भी ये सारा काम है वो फ्यूल भी लाती हैं, चूल्हा जलाने के लिए लकड़ियाँ भी लानी पड़ती हैं, फिर चूल्हा चौका भी करना पड़ता है, घर के परिवारों के कपड़े भी सिलने पड़ते हैं अगर कुछ फट गया हो, पानी भी भरना पड़ता है घंटों, और इन सारी चीजों को वो काम नहीं बोलती, क्योंकि ये पर, परिवार का मुद्दा है, उसके लिए प्यार का मुद्दा है। तो इन अर्थशास्त्रियों ने बोला कि आपके जब शासकीय जब कर्मचारी जाएँगे तो ये, ये ना औरतों को पूछे कि क्या तुम काम करती हो, ये पूछे आप दिन में क्या-क्या करती हो। और इस एक देखिए, शब्दांकन में फ़र्क आने से विमेन वर्कफोर्स और जीडीपी में विमेन्स कंट्रीब्यूशन का पूरा गणित भारत का 1991 के सेंसस में बदल गया। इसलिए मैं आपको कह रही हूँ कि ये आप हल्के में ना लें। जब आप लिटरेचर रिव्यू करोगे तभी आपको पता चलेगा कि भारत की नारीवादी अर्थशास्त्रियों ने क्या काम किया था उस दशक में, नब्बे के दशक में। जो दूसरा प्रकार ये कुमार बोलते हैं वो ये है कि साहित्य के पुनरावलोकन की वजह से अनुसंधान करने वालों की क्रिया प्रणाली सुधरती है, उसमें बहुत सुधार आ जाता है, क्योंकि आप ये देख लेते हो कि पहले वाले शोधार्थियों ने कौन सी मेथडोलॉजी यूज़ करी थी, उससे उनके पास कौन से निष्कर्ष आए थे, उनकी मर्यादाएँ क्या थी, और ये पढ़ने के बाद आप एक पूरा आप में सुधार आएगा आपकी सोच में और आपकी क्रिया प्रणाली सुधर सकती है। तीसरा और अंतिम प्रकार यह है लिटरेचर रिव्यू का कि लिटरेचर रिव्यू लेने से शोधार्थी के जो क्षितिज है ज्ञान के वो विस्तारित होते होते जाते हैं, नजर चौड़ी हो जाती है, जैसे हम लोग बोलते हैं नजर चौड़ी हो जाती है, उसका एक पूरा स्कोप बदलता है। और इस आ, इसके कारण शोधार्थी जब भी काम करेंगे तब आ, उनका जो काम होगा वो ज्यादा पर्याप्त रहेगा, रेलेवेंट काम ज्यादा होता जाएगा, उनकी कमांड ज्यादा आएगी और उनका काम भी ज्यादा अर्थपूर्ण, महत्वपूर्ण और यूजफुल होने लगेगा। ये तीन चीजें हैं। अब इसके बाद में मैं बिल्कुल सिंपल एक बात आपको याद दिलाऊँगी। सी राइट मिल्स, जो एक बहुत ही जाने माने आलोचनात्मक समाजशास्त्री थे, उनकी एक बात कभी मत भूलिएगा। वो कहते हैं कि समाजशास्त्री क्या करता है, जो व्यक्तिगत समस्याएँ हैं और जो सामाजिक अवधारणाएँ हैं, जो समाज की संरचना के कारण तैयार होने वाली प्रतिमान है हमारे जीने के, जैसे पेट्रियार्की हो, कास्ट सिस्टम हो, या तो रिलीजियस हायरार्की हो, या तो अर्बन एंड रूरल, ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में जो एक पूरा स्तरीकरण है वो हो, ये जो स्ट्रक्चरल एलिमेंट्स हैं हमारी जिंदगी के, वो और व्यक्ति की समस्या, इसमें फर्क कर पाना ये सोशियोलॉजिस्ट की सबसे बड़ी पहचान है। उसी को हम एक समाजशास्त्री कहते हैं जो व्यक्तिगत दुख और सामाजिक सार्वजनिक तत्व, इनमें फर्क कर पाए और उसको परिभाषित कर पाए। और इसी चीज को उन्होंने एक बहुत अच्छा नाम दिया था। वो कहते हैं, खुद में एक सेल्फ रिफ्लेक्टिव हैबिट आपको लानी पड़ेगी, आपको खुद का विकास एक अलग दिशा में करना पड़ेगा, अलग आदतें डालनी पड़ेगी एक समाजशास्त्री के भूमिका में जाकर। और वो किस चीज की आदतें हैं? खुद की पहचान, खुद की आइडेंटिटी से बाहर निकल के समाज के और खुद के भी ओर देखना। और ये मद्देनजर रखते हुए उन्होंने कहा था, क्राफ्ट ऑफ सोशियोलॉजी करिए। अब ये कौन सी क्राफ्ट है? पहली चीज वो बोलते हैं, लिखने की आदत डालो, हर रोज कुछ ना कुछ लिखो। आपके मन में आने वाले सारे विचार बहुत महत्वपूर्ण हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ कॉम्त और फूको लिखेंगे और आप कुछ नहीं लिख सकते। हम में से हर एक एक समाज का हिस्सा है और हमने उसके बारे में लिखना चाहिए। दूसरी चीज वो करते हैं, एक फाइल बनाएं और उसमें आपकी सारी परिकल्पनाएं, रफ, फाइनल, एब्स्ट्रैक्ट, मटीरियल जो भी है, फिलोसॉफिकल, स्पिरिचुअल आइडियाज सारे लिखिए। पर्सनल नोट्स, आपके निजी तौर पे कुछ आलेख होंगे, कुछ यादें होंगी, वो भी लिखिए, कुछ इंप्रेशंस होंगी, वो भी लिखिए। और किताबें, जर्नल आर्टिकल्स, बिब्लियोग्राफिकल आइटम्स, ये भी लिखिए, नोट्स भी निकालिए। और इन सब का आपको उपयोग पर्याप्त रूप से करने का बहुत ही अच्छा अवसर मिलता है आपके साहित्य के पुनरावलोकन में। और मिल्स ये भी हमें याद दिलाते हैं कि एक सोशोलॉजिस्ट होने के नाते आपको जैसे एक शिल्प बनाना है। कौन सा शिल्प है ये? अपना अनुसंधान प्रकल्प यही एक शिल्पी के तौर पे देखें और एक कुशलतापूर्वक आप उसमें जो नहीं चाहिए वो हिस्सा निकालते रहें और बिल्कुल उसका जो मर्म है, उसका जो इसेंस है, वहां तक जाइए। अब मैं अंत के पांच मिनट्स में आपको चरण बताऊंगी लिटरेचर रिव्यू के। लिटरेचर रिव्यू के अगर महत्वपूर्ण चरण आप जानना चाहोगे तो पहला है relevant terms need to be searched. अगर आप औरतों, कामकाजी औरतों का काम ऐसा बोलोगे तो कामकाजी, औरत और काम, ये सारी टर्म्स हैं। These concepts have to be searched for और इनकी परिभाषा करना। और आज, आज के जमाने में आपकी पीढ़ी को बहुत ही इजी है, बहुत आसान हो गया है कंप्यूटर की मदद से।
कीवर्ड डालिए, एडवांस सर्च डालिए और हाजिर है जीनी आपको सारा कुछ दे देगा। तो ये कीवर्ड्स डाल के relevant terms you have to search. For some of the terms you might get up to 16,000, 18,000 entries. मेरा खुद का भी ये अनुभव रहा है कि कभी कभी हम सोलह हजार, अठारह हजार एंट्रीज हमारे विषय की हमें मिल जाती हैं। वो सारी एंट्रीज देखना, पढ़ना, यही हमारा काम है, यही अनुसंधान का 50% हिस्सा है। दूसरी स्टेप जो आती है, दूसरा चरण जो आता है, वो है हर एक जो भी हमें साहित्य मिले उसका एकदम डिटेल्ड नोट्स बनाना, समरी बनाना, पूरी टिप्पणी करना उसकी, और ये बहुत ही जरूरी है। आप हाथ से कीजिए, आप कंप्यूटर पे कीजिए, आप डायरी में कीजिए, कार्ड्स पे कीजिए, कहीं भी कीजिए, लेकिन ये आप कभी भी टाल नहीं सकते। डिटेल्ड नोट्स ये एक बहुत जरूरी, बहुत अहम हिस्सा है। तीसरी बात आपको करनी होगी वो है evaluation of validity, assessment of validity. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब है हमने ये जानना कि आ, जो सोर्सेस हमने लिए हैं क्या वो विश्वास रखने लायक हैं या फेक हैं। एक जान लीजिए आप, कोई भी चीज कंप्यूटर पे है इसका मतलब ये नहीं कि वो हैक नहीं होगी। इसलिए ये देखना ठीक पड़ेगा कि क्या ये एआई का कुछ फेक मामला है या कुछ सही चीज आप देख रहे हो। इसीलिए असेसमेंट, मूल्यांकन करना, पड़ताल करना, जांच करना, ये बहुत ही जरूरी है। अब अंत में मैं सिर्फ दो आ, मुद्दे आपके बारे में आप, आपके सामने रखूंगी। एक है, जब आप संख्यात्मक अनुसंधान करोगे तब आपका लिटरेचर रिव्यू कैसे जाएगा, और जब आप गुणात्मक अनुसंधान करोगे तब आपका लिटरेचर रिव्यू कैसे जाएगा, चरण क्या होंगे। हम शुरुआत करते हैं क्वांटिटेटिव रिसर्च में। पहली तो स्टेप दोनों में समान है, एनलिस्टिंग ऑफ सोर्सेस। एक बड़ी फेरिस्त बना लीजिए, जो जो आपको मिल रहा है आपके विषय से संबंधी की टर्म्स, कीवर्ड्स डाल के आप वो डाल लीजिए। यहाँ एक मुद्दा मैं जरूर आपको बताऊंगी, सेज रिसर्च मेथड्स, ये एक बहुत ही अच्छा आ, आपके लिए आपकी उपलब्धि होगी, वो वो यूज करें, उसमें अपना अकाउंट बनाएं और आप बस टाइप करिए एपिस्टेमोलॉजी और आपको एपिस्टेमोलॉजी का अर्थ आ जाएगा और आप प्लेजरिज्म में भी नहीं फंसोगे। एक हो सकता है stage Sage research methods, Sage publishing company है, बहुत ही जानी मानी इंटरनेशनल, और दूसरा जोटेरो।
जोटेरो सॉफ्टवेयर आपको एक ही लेखक के बहुत सारी किताबें, जर्नल आर्टिकल्स एक साथ दिखाता है और वो आप रेफरेंसिंग भी साइंटिफिक तरीके से इमीडिएटली ऑटोमेटिकली कर सकते हो। तो ये बात जरूर ध्यान में रखिएगा। Second step, each source of material should be evaluated. मूल्यांकन करिए, ऐसे ही मत लीजिए कि ये छप के आया है तो अच्छा ही होगा। आपको देखना चाहिए कि ये प्लेजराइज्ड है क्या। तो आपकी शुरुआत जाने माने स्कॉलर्स से होनी चाहिए और फिर आप शोध गंगा और विकी पे जाइए, गूगल पे जाइए। शुरुआत अगर गूगल से करोगे तो आप फंस सकते हो। तो सोर्स मटेरियल, जो स्रोत है आपके संदर्भ साहित्य का, वो परखना, उसकी जांच पड़ताल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीसरा चरण जो है आपका, ये जो साहित्य का पुनरावलोकन है, इसका संदर्भ बिंदु आपकी अभिकल्पना होनी चाहिए। Your hypothesis should guide your literature review. Hypothesis जो है उतना ही आप लिमिट करिए आपका काम। चौथा चरण होगा, आप जिस डोमेन एरिया में काम कर रहे हो, sociology of education, sociology of health, gender sociology, sexuality and identity, जो भी डोमेन एरिया आपके समस्या का है उसमें आप पहले लिटरेचर देखें और फिर अलग-अलग डोमेन एरियाज में भी क्रॉस रेफरेंसिंग करके देखें। जैसे आप जेंडर एंड लेबर अगर देख रहे हैं, कामकाजी औरतें अगर आपका विषय है तो आप लेबर में देखोगे, वर्क में देखोगे और जेंडर में भी देखोगे। So gender, labour, work, economy, ये सारे एरियाज आएंगे। आप शुरू करोगे जेंडर से, फिर आप लेबर में जाओगे और फिर आपको शायद इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी में भी जाना पड़े। आपको फॉर्मेट्स भी बहुत सारे देखने हैं। आप किताबें देखोगे एकेडमिक, जैसा मैंने कहा नॉवेल्स भी देखिए, फिल्में भी देखिए अगर कोई है पर्याप्त, ब्लॉग, व्लॉग, पोर्टल्स, डॉक्यूमेंट्रीज, सारा आपको देखना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको, लेकिन हर सोर्स का आपको ये देखना पड़ेगा जांच पड़ताल करके कि फेक नहीं है, प्लेजराइज नहीं है, धोखे से कहीं से कुछ आ, किया नहीं है, दहशत से कहीं से कुछ निकाला नहीं है। देखिए, वैज्ञानिक होने के नाते आपकी जो निष्ठा है वो मानुषता से है।
मानवतावाद से परे कुछ भी नहीं है। तो धोखाधड़ी से, दहशत से कमाया हुआ ज्ञान हम कभी भी हमारे अनुसंधान में शामिल नहीं कर सकते। झूठ बोल के लिया हुआ ज्ञान भी हम लोग नहीं ले सकते। लास्ट जो चरण है वो है क्वांटिटेटिव रिसर्च में आपका लिटरेचर रिव्यू एक ऐसे के फॉर्मेट में आप लिखोगे जिसमें आपने परखा हुआ सारा लिटरेचर, उसके जो बलस्थान है वो और उसकी जो खामियाँ हैं वो आप लिखोगे, और ये एक अलग चैप्टर के तौर पे आपके रिसर्च में जाएगा। अब हम देखते हैं क्वालिटेटिव रिसर्च में क्या होगा। जैसा मैं, मैंने कहा था, पहला तो वही है सारे सोर्सेस की फेरिस्त बनाना और रिसर्च रिसर्च मेथड्स और जोटेरो का उपयोग करना। दूसरा है सारा मटेरियल आप जाँच पड़ताल करके असेस कर लीजिए। तीसरा चरण जो है आपका संदर्भ बिंदु होगा आपके अन्वेषण प्रश्न, research questions will be your reference point, और बाकी का तो वही रहेगा। लास्ट चरण अलग है। पहले मैंने कहा था कि लिटरेचर रिव्यू एक चैप्टर में आ जाएगा, लेकिन अगर आप क्वालिटेटिव रिसर्च कर रहे हैं तो आपका लिटरेचर रिव्यू सेपरेट चैप्टर नहीं होगा। आपके रिसर्च क्वेश्चन के हिसाब से हर चैप्टर में आपका लिटरेचर रिव्यू बटा जाएगा और उस तरह से आप लिखोगे। In every chapter your literature review sections will be added thematically. एक सूत्रबद्ध तरीके से, एक व्यवस्थाबद्ध रीति से आपके हर चैप्टर में आपका लिटरेचर रिव्यू शरीक होगा। ये होता है क्वालिटेटिव रिसर्च में। मुझे लगता है मैंने आ, सिंपल भाषा में आपको ये समझा दिया है कि समस्या सूत्रण कैसे करें, एक सोशोलॉजिस्ट की निष्ठा कहाँ होनी चाहिए, बड़ी पैशन के साथ, बड़े जुनून के साथ ज्ञान का, ज्ञान की खोज ये एक पवित्र कार्य है, ये ना भूलते हुए हमें डिग्री तो जरूर मिलेगी, लेकिन डिग्री जब करेंगे तब वो धोखाधड़ी से नहीं करेंगे, जाँच पड़ताल करके निष्ठापूर्वक हम लोग ये करेंगे, ये मेरा मानना है। और इसी विश्वास के साथ, इसी कमिटमेंट के साथ, इसी निश्चय के साथ आप अपना अनुसंधान कर सकते हो, ये बिल्कुल मुमकिन है। और लिटरेचर रिव्यू मैंने आपको बता दिया कि उसमें कौन से कौशल जरूरी है, उसके तीन प्रकार कौन से हैं, और क्वांटिटेटिव रिसर्च में लिटरेचर रिव्यू कैसे जाएगा, क्वालिटेटिव रिसर्च में लिटरेचर रिव्यू कैसे जाएगा। मुझे मेरे विचार रखने का ये मौका दिया, इसलिए मैं आ, खास करके अंशु जी केडिया, जो Indian Sociological Society की मैनेजिंग कमिटी मेंबर हैं और एक बहुत अच्छी अध्यापक और खुद एक शोधार्थी हैं, उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ और UP sociological society, Madhyanchal society, Marathi Samajshastra Parishad, ये पाँच परिषद मिलके ये जो बहुत ही इनोवेटिव तरीके से पहली बार एक बहुत बड़ी कार्यशाला हो रही है, इन्होंने मुझे मौका दिया, इसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ और ये मेरा सौभाग्य है कि आप सबसे बात करने का ये अवसर मुझे दिया गया। हिंदी मैं बहुत सहज तरीके से नहीं बोलती, अगर कोई चूक भूल हुई हो तो माफी चाहती हूँ। धन्यवाद।
Thank you so much ma'am. चाह नहीं रहते कि समय समाप्त हो। Such a good orator you are ma'am. आपसे कितना कुछ सीखने को है। एंड मैम uh, आपको नहीं पता, लेकिन आपकी हिंदी के कायल हम सब लोग हैं। We try to learn from you कि कैसे हिंदी को कैसे सीखा जा सकता है और हिंदी में किस तरीके से अपने पूरे लेक्चर को आपने इतनी सहजता से, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि that it is not your language, you are, मतलब आप बता रही तब हमें पता चल रहा है। Thank you so much ma'am.
इसमें मैम, श्रुति मैम, दो क्वेश्चंस हैं, स्टूडेंट्स ने तो अप्रिशिएट किया, यूट्यूब पे कंटिन्यू बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं, आपको सुन रहे हैं।
और
दो क्वेश्चन हैं आपके लिए। अंबेडकर कुमार साहू का क्वेश्चन है, मैम एथनोग्राफिक अध्ययन में शोध पत्र, शोध प्रश्न का मार्ग कैसे प्रशस्त करें तथा थिक डिस्क्रिप्शन की सीमा क्या होना चाहिए, कृपया मार्गदर्शन कीजिए।
दूसरा सवाल,
और मैम एक क्वेश्चन मेरा भी है, मतलब if I am allowed to.
please please go ahead.
Ma'am, my question is like, though the lecture was very innova- uh, informative, uh, it carried all the information that a researcher should have. But uh, मैं एक, uh, because I am also in this field and I am interacting with the students of contemporary times, मेरे लिए सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है मैम, मैं उनमें ये इंटरेस्ट कैसे जगाऊं कि वो रिसर्च करें, एक्चुअल रिसर्च करें, सिर्फ नौकरी पाने के लिए रिसर्च ना करें।
Translation
और जैसा कि आपने कहा एपीआई के लिए, क्योंकि मैम आज जो हमारा यूथ है, जो हमारे यंगस्टर्स हैं, वो एमएनसी कल्चर को देखकर इतना ज्यादा प्रभावित हो चुके हैं कि अब वो शॉर्ट लिव्ड कोर्सेज में उनको अपनी शायद फ्यूचर दिखता है, और जो एकेडमिक्स है वो कहीं ना कहीं मैम एकेडमिक्स और रिसर्च तो कहीं ना कहीं बिल्कुल खत्म होता जा रहा है।
तो ये स्टेप्स तो तब आएँगे जब वो फ़र्स्ट स्टेप वो इंटरेस्ट हम एज अ टीचर हम वो इंटरेस्ट कैसे डेवलप करें?
मुझे लगता है श्वेता जी आपका बहुत ही बड़ा प्रश्न है और मुझे पता नहीं इस सवाल का जवाब इस छोटे अवकाश में देना पॉसिबल होगा या नहीं। पहले मैं जो अंशु जी ने सवाल पूछे थे उनके जवाब रखती हूँ यहाँ। पहली बात तो ये है कि ethnography is a very different technique. So यहाँ मैं लोकालेख के बारे में स्पेसिफिकली तो नहीं बात कर रही हूँ, लेकिन एक कह सकती हूँ कि लोकालेख में एक बहुत ही छोटे माइक्रो लेवल पे माइक्रो लेवल पे और बड़ी डेप्थ के साथ पढ़ाई की जाती है। तो आपका रिसर्च क्वेश्चन इस तरह से होना चाहिए कि जो सारे लेवल्स और सारे डायमेंशंस ढूंढे उस समस्या के, आपका सैंपलिंग बड़ा नहीं होगा, आपके साइट्स बहुत ज़्यादा नहीं होंगे, लेकिन आपको जिस तरह से फेनोमेनोलॉजी में हम लोग बोलते हैं इंटर सब्जेक्टिविटी, अंतर व्यक्तिनिष्ठता के ऊपर पूरा ज़ोर डालना पड़ेगा। आपके अन्वेषण सवाल इस तरह के होने चाहिए जो स्व और समाज इनके रिश्ते की स्व वाली साइड ज़्यादा खोदे, वो ज़्यादा देखे। कुरेदना है वो स्व वाली साइड ज़्यादा कुरेदनी है। ये वाला जो एक क्वालिटेटिव सब्जेक्टिव साइड जो है वो एथनोग्राफी में ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाती है। और ये मद्देनजर रखते हुए आपको फिर अपने सवाल रखने पड़ेंगे। जैसा मैंने कहा था, क्वालिटेटिव रिसर्च में एक या दो ही रिसर्च क्वेश्चंस रहने चाहिए। हाइपोथीसिस ज़्यादा हो सकते हैं, पाँच या छह या सात, लेकिन research questions have to be very limited and very very expansive. तो एक आपका स्कोप और डेप्थ दोनों का वज़न समझना बहुत ज़रूरी है। और आ, मुझे पता नहीं आपके विश्वविद्यालय में क्या स्थिति है, लेकिन मैं एक थोड़ी मैं नाराज़ रहती हूँ कि मेरे विश्वविद्यालय में जब पीएचडी का सिलेक्शन होता है तब एक प्रपोजल लेके छात्र आते हैं और वो प्रपोजल पूरा उल्टा पुल्टा करने की करने का अवसर हमारी सिस्टम में नहीं है। The proposal that is chosen in the selection process, you cannot completely change that afterwards. लेकिन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में, आईआईटीज में मैं देखती हूँ कि एक पूरा साल देते हैं और बहुत बार सिलेक्शन uh, वाला प्रपोजल रद्द हो जाता है और नया प्रपोजल कैंडिडेट लिखते हैं। और मैं जरूर चाहूँगी Indian Sociological Society के इस मंच से जबकि पाँच क्षेत्रीय संगठन इसमें जुड़े हुए हैं कि हम लोग ये अपने अपने विश्वविद्यालयों में, मैंने मेरे विश्वविद्यालय में ये बात रखी है रिसर्च एंड रिकग्निशन कमेटी के तहत कि हमने हमारी सिस्टम बदलनी चाहिए। एक साल पूरा देना चाहिए स्टूडेंट को कोर्स वर्क के बाद अपना रिसर्च क्वेश्चंस, लिटरेचर रिव्यू थोड़ा बहुत करके प्रपोजल फिर से लिखें और फिर वो फाइनल हो आरआरसी में और फिर स्टूडेंट को अनुमति दी जाए आगे बढ़ने की। तो ये थोड़ा कुछ टेक्निकल भी कभी-कभी हो जाता है कि जब लिखा था तब इतनी समझ नहीं थी, इतनी पढ़ाई नहीं हुई थी, हम तो सिर्फ सिलेक्शन के लिए आए थे, तो ये एक टेक्निकल मुद्दा है। दूसरा,
अंशु जी, मैं कुछ हस्तक्षेप कर सकता हूँ क्या?
सर सर प्लीज जी सर।
श्रुति जी।
हाँ बोलिए सर।
मैं राजीव गुप्ता राजस्थान यूनिवर्सिटी में हूँ, सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट।
बिल्कुल सर, मैं मैं जानती हूँ सर आपको, मैं देख आपसे।
<laughs>
नमस्ते सर।
और नमस्ते, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ सर। आपके सामने बोलने की जरूरत की है सर आज?
आ, नहीं, मैं एक बस एक डायमेंशन की तरफ आपका थोड़ा सा ध्यान ले जा रहा था, बाकी तो जो लेक्चर है ना मैंने आपको कई बार सुना है और मुझे मतलब कई बड़ी सेटिस्फैक्शन है कि आप शर्मिला की और डीएन धरागरे की विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। दोनों हमारे अच्छे दोस्त थे और दोनों ही साथ नहीं है, लेकिन आपके वक्तव्य से लगा कि वो विरासत काफी तेजी से आगे बढ़ रही है वहां पर।
Thank you sir.
आपने हाँ, आपने बात की थी कुंत की और वहां से शुरुआत की थी अगस्त कुंत के अपने परसेप्शन से। एक छोटा सा बस ऑब्जर्वेशन और उस पर मैं चाहूंगा कि टिप्पणी हो। मार्क्स ने अगस्त कुंत के समूचे चिंतन को कहीं ना कहीं क्रूड पॉजिटिविज्म के साथ जोड़ करके उसकी बड़ी तीखी आलोचना की है और बहुत सारे समाज वैज्ञानिकों ने ये भी कहा कि अगस्त कुंत कंसेंसुअल अप्रोच के प्रवर्तक हैं और मार्क्स कॉन्फ्लिक्ट अप्रोच के प्रवर्तक हैं।
बिल्कुल।
ये दोनों की जो डिबेट है या इन दोनों के बीच के जो आर्ग्यूमेंट और काउंटर आर्ग्यूमेंट हैं, क्या उनको हमारी अपनी रिसर्च प्रोसेसेस में जो भी जितनी भी रिसर्च हैं उनमें स्थान मिलना चाहिए, किस शेप में हो सकता है? एक दूसरा सवाल उसके साथ और जुड़ता है, क्योंकि आपने भी काफी कुछ पढ़ा है। फायरबैंड ने अगेंस्ट मेथड में अपनी एक आर्ग्यूमेंट दिया, बड़ा इंटरेस्टिंग आर्ग्यूमेंट है कि science is basically an anarchist enterprise और उसमें जो इनोवेशन है, जो क्रिएटिविटी है, वो कोई मेथड या सिलेक्टिव डायमेंशन से नहीं आ सकती।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके लिए आपको काफी कुछ अपने आप को खुलेपन की प्रक्रिया में ले जाना है।
तो क्या हमको मेथड पर ओवर स्ट्रेस करने की ज़रूरत है या उसके भी कुछ ऑल्टरनेटिव आने वाले समाज विज्ञानों के अंदर जहाँ पर कि आप ट्रांस डिसिप्लिनरी और बियॉन्ड डिसिप्लिनरी अप्रोचेस की बात कर रहे हैं, क्या कोई मेथडोलॉजिकल ट्रांसफॉर्मेशन होने की संभावना हमको नज़र आती है?
Thank you sir. पहले सवाल पे तो मैं ये कहूँगी कि मैं कॉम्त की याद इसलिए दिलाती हूँ कि समाज में जब बहुत बड़ा मंथन और उथल-पुथल चल रही होती है तब समाजशास्त्री की भूमिका क्या रहनी चाहिए। और आज के भारत में मुझे ये बहुत ही महत्वपूर्ण लगता है कि कॉम्त ये मानते थे कि sociology is the secular religion of modern societies. और इस मुद्दे को मैं चिन्हांकित करना चाहूंगी ये जो युवा समाज वैज्ञानिक है इनके सामने, क्योंकि गुणवत्तापरक शोध तभी होगा जब अपना सामाजिक संदर्भ कोई छात्र, कोई शोधार्थी ना भूले। और आज के भारत का जो एक संदर्भ है, सांस्कृतिक, राजनैतिक, सामाजिक, वो ना भूले हम। इसलिए उस संदर्भ में मैंने कॉम्त से शुरुआत करी थी और ये रेखांकित किया था कि प्रगतिवादी समाजशास्त्र और मानवतापूर्ण अनुसंधान आज के समय में बहुत बड़ी जरूरत है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में आज कॉम्त को मैंने हाईलाइट किया था। लेकिन मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूँ सर, मार्क्स और कॉम्त को किस तरह से दुनिया के अलग-अलग क्षेत्रों से देखा जा सकता है, इस पे हम दोनों की एक अलग बहस हो सकती है। मैं ये मानती हूँ कि कॉम्त का जो दर्शन है और मार्क्स का भी जो दर्शन है वो कॉलोनियलिज्म से बिल्कुल प्रेरित और सीमित भी था।
बिल्कुल।
तो 21वीं सदी के भारत से जब हम कटाक्ष डालेंगे इनके लिखे हुए आलेखों पे, तो शायद हमारा मानना कुछ और हो सकता है दोनों के बारे में। We might read something very different today.
बिल्कुल।
This is my hunch. This is my answer to your first question. About the second question, sir, मैंने इसीलिए इस व्याख्यान के पहले प्रभाग में ये कहा था कि पॉजिटिविज्म is a cage. ये मुख्य धारा है समाजशास्त्र की प्रत्यक्षवाद, लेकिन ये एक पिंजरा है। और मैंने ये कहा था कि पिंजरा तोड़ो और बाहर देखो, पिंजरे के बाहर बहुत सारे प्रवाह हैं और ये बिल्कुल धाराएं चल रही हैं सोशियोलॉजी में। Symbolic interactionism, phenomenology, ethnomethodology, feminist methodology, post modernist, post structuralist methodology, लेकिन भारत के विषय में पोस्ट कॉलोनियल मेथोडोलॉजी की बड़ी भाषा चल रही है। गायत्री चक्रवर्ती स्पिवैक सबाल्टर्न स्टडीज हो।
या
लेकिन सर मैं पिछले कुछ सालों से काम कर रही हूँ डी कॉलोनियल थियरी में, और मैंने थोड़ा संक्षेप में ये कहा था मेरे व्याख्यान में कि डी कॉलोनियल मेथोडोलॉजी की बात छिड़नी चाहिए, और डी कॉलोनियल मेथोडोलॉजी में एक नया पूरा अप्रोच आ रहा है, बॉर्डर थिंकिंग।
अच्छा।
बॉर्डर थिंकिंग, ये बॉर्डर्स किस किस चीज की हैं? ये एक तो जैसा आपने अभी बोला और मैंने भी पहले जिक्र किया था, ट्रांसडिसिप्लिनरी और बियॉन्ड डिसिप्लिन्स, इस तरह की बॉर्डर लांघने की एक बात है, सीमाएं लांघने की बात है। दूसरी जो बॉर्डर है वो है नेशनैलिटी की बॉर्डर। क्या भारतीय होने के नाते एक डिसाइडेड तरीके से ही मैंने देखना चाहिए? क्या मैं औरत हूं इसलिए मेरा नजरिया इसी तरह का होगा? क्या मैं दलित हूं तो मैं इसी तरीके से? तो ये जो सीमाएं हैं, निहित सीमाएं हैं, इनको भी लांघने की जरूरत है। और पाश्चिमात्य विज्ञान और पाश्चिमात्य आलोचना की जो चौखट हमें मिली है, जो फ्रेमवर्क्स, पैराडाइम्स हमने इनहेरिट किए हैं, उन उन पे सवाल उठाना, जैसे बहुत ही पर्याप्त रूप से रेविन कॉर्नेल ने कहा है सर कि the entire northern theory is knowledge based on violence, क्योंकि औपनिवेशिकतावाद के की हिंसा के ऊपर वो विज्ञान टिका हुआ है। जो भी विज्ञान समाजशास्त्र को लेकर सारा विज्ञान जो हमारे पास आया वो उसी धारा से आया है, जो धारा भारत को, अफ्रीका को, लैटिन अमेरिका को आ, हमेशा से कम असल देख रही थी। और ये जब हम आ, ये ये हायरार्की जब पलटेंगे तब दुनिया अलग दिखेगी। और ये काम बहुत से समाजशास्त्री कर रहे हैं। वॉल्टर मिनोलो हैं, पेरुवियन शास्त्री जो अब हमारे साथ आ, नहीं रहे, आ, लेकिन बहुत सारे लोग हैं सर।
बिल्कुल। ज़रूर।
और आ, अपने भारत का ही नाम ले तो सुजाता पटेल हाल ही में लिख रही हैं, और मैं खुद आ, मेरा अपना बड़ी विनम्रता पूर्वक कह रही हूँ कि मेरी भी शुरुआत है इसी फील्ड में।
हाँ। नहीं
तो यहाँ की मेथडोलॉजीज बहुत लोगों ने लिखा है कि मोज़ेक एपिस्टेमोलॉजी, आपकी एपिस्टेमोलॉजी भी बदलनी चाहिए। ज्ञान की सीमाएं, ज्ञान किसे कहे और ज्ञान किसे ना कहे, ये जो परिभाषा होती है, ये यूरोप की परिभाषा और 21वीं सदी के भारत की परिभाषा अलग होगी। इसका अर्थ ये नहीं जो आजकल भारत में बड़ा ही फैशनेबल है कि वेदों की परिभाषा। देखिए, वेद भी एक हेजेमोनिक सिस्टम थी।
तो हमें भारत के आदिवासियों के तरफ जाना होगा, हमें भारत के सैकड़ों समूहों के ओर देखना होगा कि एथनो साइंस, एथनो आइडियोलॉजीज क्या है यहाँ की, यहाँ का एथनो मेडिसिन क्या है, यहाँ के सारे जो प्रवाह हैं, सैकड़ों हजारों जो धाराएं हैं ज्ञान की भारत में। और ये जैसे बुद्धिज्म, लेकिन बुद्धिज्म को मान्यता नहीं मिली क्योंकि ब्राह्मणिज्म उसके अगेंस्ट था। ये सारा पेचीदा इतिहास जानकर हमें भारतीय होने की भी परिभाषा आज करनी पड़ेगी। ये जानते हुए कि बहुत सारी विषमताएं, बहुत सारे अन्याय और बड़ी हिंसक एक विरासत हमारे पीछे है। ना केवल ब्रिटिश, ना केवल मुस्लिम, उसके पहले भी बहुत सारे आक्रमण और बहुत सारे समूहों का ज्ञान, बहुत सारे समूहों की भाषा हमने आ, मार डाली है। और क्या ये हम नहीं सोचेंगे, क्या ये हम नहीं उजागर करेंगे? तो ये एक बहुत ही it's not a done project, it's a project in process. लेकिन decolonial methodology is the newest field I would appeal and I would urge and I would argue. Thank you.
Shruti मैम, श्रुति,
मुझे लगता है कि आपका, आपके जो आइडियाज है ना, इसमें आउटसाइड विद इन का कंसेप्ट डी एन धनाग्रे का नजर आ रहा है और रामकृष्ण मुखर्जी की जो क्लासिफिकेटरी स्कीम है उसका प्रभाव भी नजर आ रहा है। मुझे लगता है इस कॉम्बिनेशन से डीकोलोनाइजेशन की प्रोसेस को काफी अच्छे तरीके से समझा जा सकता है।
Thank you sir.
अच्छा Shruti ma'am, पांच छह क्वेश्चन है, बहुत सिंपल, एक दो क्वेश्चंस पे हम लोग बात कर लेते हैं, फिर हम लोग अरुण शर्मा सर हम लोगों के बीच जुड़ चुके हैं क्योंकि already आप जान रही हैं आज कितनी प्रॉब्लम आ गई है।
Thank you. Okay, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और बहुत जल्दी बहुत शॉर्ट में एक भावना है, उन्होंने लिखा how much literature review is enough for a PhD thesis.
There is no rule of thumb, इसका कोई एक प्रमाण नहीं है कि दो किलो ठीक होगा या दो टन ठीक होगा या तीन क्विंटल चाहिए, ये कोई नाप तोल की दुकान नहीं है। लेकिन मैंने जैसे कहा कि आपके विषय की सारी परतें खोलें और सारे पहलू उजागर करें, इतना लिटरेचर रिव्यू आपको करना ही होगा। मैं जब पीएचडी कर रही थी तब बताया जाता था कि minimum thirty five pages of bibliography you need, और बिब्लियोग्राफी झूठी नहीं जोड़नी है। जिस जिस बुक को मैंने हाथ नहीं लगाया, जो पढ़ा नहीं, उसका नाम कभी मत डालिएगा। जो आर्टिकल है जिसकी आपके पास नोट्स नहीं है वो कभी मत लिखिएगा। So 35 pages A4 size of your bibliography, imagine, but there is no rule. आपका विषय जितना गहन होगा, जितना गंभीर होगा, जिस तरह के पहलू होंगे, उस तरह से देखना पड़ेगा और उसकी कोई सीमा नहीं है। अंतिम दिन तक आपका, जब तक आपकी रिपोर्ट छपने नहीं जाती तब तक लिटरेचर रिव्यू चलता ही रहना चाहिए। यही सही मायने में ठीक रहेगा।
मैम दो क्वेश्चन और हैं, क्या लिया जाए?
हाँ प्लीज।
हाँ, एक कविता कोहानी है, आपका क्वेश्चन है, ma'am good evening ma'am, social media से रिलेटेड टॉपिक को किस थ्योरेटिकल अप्रोच से जोड़ा जा सकता है?
Will you repeat?
जैसा कि आज हम Post modernism और ग्लोबलाइजेशन के दौर में जी रहे हैं, please madam guide.
You repeat? Please repeat the first sentence Anshu, sorry I missed it.
Social media से रिलेटेड टॉपिक को किस थ्योरेटिकल अप्रोच से जोड़ा जा सकता है, जिसका कि आज हम लोग पोस्ट मॉडर्निज्म और ग्लोबलाइजेशन के दौर में देख रहे हैं।
I think I just pass this. Okay.
Okay, तो हम लोग एक और है, अभिषेक त्रिपाठी मैम, मैं हिंदी साहित्य का शोधार्थी हूँ, आपने इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च की बात की, आप मुझे ये बता दीजिए कि हिंदी और अंग्रेजी साहित्य वाले समाजशास्त्र को समावेश करके कैसे रिसर्च कर सकते हैं।
आप अगर भालचंद्र नेमाड़े जी देखें, मराठी के बहुत बड़े साहित्यकार जिनको ज्ञानपीठ मिला है हाल ही में, और मैं लिख मैंने लिखा है उनके ऊपर और आज भी काम कर रही हूँ उनके ऊपर। नेमाड़े जी ने बहुत अच्छे तरीके से सोशल लिंग्विस्टिक्स का प्रयोग अपने अध्ययन में किया था कि फॉर एग्जाम्पल मुहावरे क्यों आते हैं, किस क्षेत्र में, किस काल में कौन से शब्द मुहावरे में आते हैं और क्यों नहीं आते, ये वाला सारा देखना। भारत की भाषाएँ, ये ये बात क्यों यूनेस्को कह रही है कि 192 languages from India are about to die, और यूनेस्को कब कहती है एंडेंजर्ड लैंग्वेजेस? जब दस हजार से कम लोग एक भाषा बोलने लगते हैं किसी भी देश में। ये क्यों कह रही है यूनेस्को? देखिए, आपको ये देखना ही पड़ेगा कि डेमोग्राफी क्या है, आपको ये देखना पड़ेगा कि हिंदी मीडियम के पाठशालाएँ क्यों बंद हो रही हैं, इसके पीछे आ, बाजार की कौन सी नीति है, अर्थव्यवस्था के कौन से ऐसे नीति तत्व है कि जिनकी वजह से भाषाएँ मर रही हैं। भाषिक समूहों का एक दूसरे को आ, कम ज्यादा मानना ये कैसे होता है? जैसे झारखंड में कुडुक भाषा कम होती गई और हिंदी बढ़ती गई, ये कैसे हुआ? और अब बहुत सारे लोग हैं जो कुडुक का पुनरुत्थान करने में लगे हुए हैं, जो कुडुक की किताबें लिख रहे हैं, कुडुक के गाने लिख रहे हैं, वर्णमाला कर रहे हैं और पैरेलल स्कूल्स कर रहे हैं, वो एक है। तो राजनैतिक निर्णय, अर्थशास्त्री निर्णय और सामाजिक बदलाव, तकनीकी बदलाव, ये सारी चीजें मराठी हो, हिंदी हो, अंग्रेजी साहित्य के शोधार्थी हो, उनको मद्देनजर रखनी होंगी। आप अगर जेंडर पे काम कर रहे हैं तो आपको सोशोलॉजी ऑफ जेंडर की किताबें पढ़नी चाहिए, तभी आपको पता चलेगा कि इसमें थियराइजेशन क्या हुआ है, है ना। आज यूनो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात कर रही हैं और सस्टेनेबिलिटी में भाषा के जीवन का भी मुद्दा है, आजीविका और भाषा इनकी जो जोड़ है उसका भी मुद्दा है, ये भी आपको देखना पड़ेगा। देखिए, शोधार्थी को बहुत ईगर रहना चाहिए, एक क्यूरियोसिटी खत्म ना होना, ये सबसे बड़ा आ, सबसे बड़ी आ, क्या कहेंगे उसको, प्री कंडीशन है शोधार्थी रहने की। किसी भी चीज को देखने, सुनने, पढ़ने के बाद छोटे बच्चे जैसा आपको खुश होना चाहिए। नई किताब मिल गई, नया कुछ सुना। आज गुप्ता सर ने तीन चार उनके वक्तव्य में बड़े बड़े समाजशास्त्री विद्वानों के नाम लिए, आप में से सबने मुझे बिल्कुल, मैं समझती हूँ, लिख लिए होंगे। हर शोधार्थी के पास हमेशा, देखिए मैं बैठी हूँ लेके, आपको लिखना ही चाहिए जो कोई जो कह रहा है, मैंने लिख लिया जो भी गुप्ता सर बोल रहे थे, ठीक है ना, क्योंकि curiosity should not die. If curiosity dies your science will not live. आप यही पूछते रहोगे कि तीन पन्ने का लिटरेचर रिव्यू बस हो गया ना मैडम, जो अभी सवाल आया था। अन्यथा आप सत्तर पन्ने लिखोगे और फिर बोलोगे मैम लेकिन वो चार किताबें रह गई जो अभी हाल ही में आई हैं। क्या आप आपने नोटिफिकेशंस लगाए हैं दुनिया के सबसे बड़े पब्लिशिंग हाउसेस के? Cambridge University Press, Oxford University Press, Sage, Taylor and Francis आते हैं आपके यहाँ? हर रोज आपको नोटिफिकेशंस आने चाहिए जर्नल्स के और पब्लिशिंग हाउसेस के। ओरिएंट ब्लैक स्वान का न्यूज़लेटर आता है आपके ईमेल में? अगर नहीं आता है तो आपका पीएचडी रजिस्ट्रेशन रद्द भी हुआ तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर आप पढ़ोगे नहीं तो कुछ आएगा नहीं। जैसे कहते हैं ना, कुएं में अगर पानी नहीं होगा तो आप निकालोगे क्या कुएं से? हमें बहुत पढ़ना पड़ता है तभी उस कुएं से कुछ निकलेगा। तो ये मैं कहूंगी सिर्फ।
हाँ, thank you Shweta, please continue करो Arun Sharma sir.
Thank you so much ma'am for that enlightening lecture.
Thank you, thank you for the good question.
Thank you ma'am. आपका लेक्चर हम सबके लिए आई ओपनर था, चाहे वो स्टूडेंट्स हो चाहे वो फैकल्टी मेंबर्स हो, it was an eye opener.
So much ma'am.
Thank you. मुझे अनुमति दें अंशु जी।
हमारे बीच काशी विद्यापीठ से प्रोफेसर तेज बहादुर सिंह जी हैं। हमारे बीच प्रोफेसर अरुण कुमार शर्मा जी भी कनेक्टेड हैं ऑलरेडी। प्रोफेसर तेज बहादुर सिंह सर से अनुरोध है कि प्रोफेसर अरुण कुमार शर्मा जी का उन लोगों के बीच इंट्रोडक्शन रखें और सर का स्वागत करें उनके उद्बोधन के लिए। प्लीज।
धन्यवाद प्रोफेसर अंशु केडिया मैम, आपको सबसे पहले इस तरह के बेहतर आयोजन के लिए धन्यवाद और ढेर सारी शुभकामनाएँ। मैं सर्वप्रथम अरुण कुमार शर्मा जी का स्वागत करते हुए उनके संबंध में कुछ बातें कहना चाहता हूँ। जैसे मेरी उनकी बात हुई, मैं एक से दो मिनट अधिकतम उनके बारे में करूँगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा अगर वो फोकस करेंगे हम लोगों से, हम लोगों को समझाने में तो बेहतर होगा। तो सर्वप्रथम आप सभी लोगों का, जो भी हमारे जुड़े हुए लोग हैं इस कार्यक्रम से, सबका अभिवादन और नमस्कार। और मैं मैं जैसा आप जानते हैं कि प्रोफेसर अरुण कुमार शर्मा जी किसी परिचय के मोहताज नहीं है। अकादमिक रूप से उनकी यात्रा लगातार जारी है। उनके बारे में मैं दो मिनट का समय दूँगा, अधिक से अधिक उपलब्धियों, जो कि कहना कठिन काम है, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा उनको सुनने का मौका मिले। तो उनकी शिक्षा दीक्षा जैसा जानते हैं कि जो शुरू हुई ग्रेजुएशन की, M A M M S C उन्होंने किया सांख्यिकी से मेरठ विश्वविद्यालय से, उसके उपरांत बॉम्बे आईआईटी बॉम्बे में उन्होंने पीएचडी की उपाधि दौरान की। इस तरह इस दौरान तमाम जगह अध्ययन करने का उनको अवसर मिला, पीएचडी उन्होंने आईआईटी बॉम्बे से की। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें उनके साथ मैं बहुत बार कानपुर में मैं था तो बार बार इंटरेक्शन का मौका मिलता था आईआईटी कानपुर में जाने का। तो उनके द्वारा मैं देखा कि उन्होंने उनके द्वारा जो twenty seven doctoral and post doctoral student produce हुए हैं, उनकी उपाधियाँ प्राप्त कर चुके हैं। और उनकी अकादमिक यात्रा एज ए टीचर पहले भी तमाम कार्य करते रहे 1980 से 2021 तक। 2021 में उनकी ये यात्रा जो थी आईआईटी कानपुर में, वहाँ से वो अवकाश प्राप्त किए। और उसके बाद इनके ढेर सारे रिसर्च पेपर हैं, ढेर सारी आ, कई किताबें, कई जर्नल्स में वो लगातार काम कर रहे हैं। लेकिन आज भी हम देखते हैं कि अकादमिक रूप से लगातार हम लोगों के बीच सक्रिय हैं और बड़ा सहजता से आईआईटी के विद्यार्थी होने के बाद भी बड़ी सहजता से हिंदी में अपनी बात को समझाने का काम करते हैं और समाज विज्ञान के विद्यार्थियों को लगातार शोध, खासकर रिसर्च मेथोडोलॉजी पे लगातार हमें अभिप्रेरित करने का, हम सभी विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने का कार्य कर रहे हैं। और आज के विषय जैसा आप जानते हो, उनका उपकल्पना का निर्माण बड़ा फॉर्मेशन ऑफ हाइपोथेसिस में बार बार देखता हूँ। मैं कई आरडीसी में जाने का मुझे मौका मिला काम करने का, तो एक समस्या है, ये समझ ही नहीं लोग पाते कि उपकल्पना का फॉर्मेशन कैसे किया जाए, क्या तरीके हैं, और ये बेस है हमारे रिसर्च का। तो मैं अब इस स्वागत करते हुए प्रोफेसर अरुण कुमार शर्मा जी का मैं चाहूँगा कि वे अपना आए। मैं आमंत्रित कर रहा हूं कि अपने व्याख्यान को दें और हम लोगों को अपने उद्बोधन द्वारा हमें लाभान्वित करें, हम लोग कुछ सीख पाएं। इसी के साथ मैं चाहता हूं अरुण शर्मा सर, आप प्लीज आइए।
धन्यवाद प्रोफेसर सिंह और धन्यवाद प्रोफेसर केडिया, जिन्होंने मुझसे कहा कि मैं उपकल्पना निर्माण के बारे में कुछ कहूँ। तो मेरे लिए ये थोड़ा अपने वक्तव्य को संगठित करने के लिए मैंने कुछ स्लाइड्स बनाई है और मैं उन स्लाइड्स के साथ बोलना चाहूँगा। तो कैसे शेयर कर सकता हूँ मैं कुछ? आ, आ, तो आ, मुझसे मैंने जो प्रोग्राम में देखा तो करीब पचास मिनट का समय है, जिसमें मैं कोशिश करूंगा कि आधे घंटे में अपनी बात समाप्त कर दूं, ताकि फिर चर्चा के लिए या इंटरेक्शन के लिए हम लोगों को अधिक समय मिल सके। मैं बहुत सारी बातें नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि मुझे टॉपिक उपकल्पना का दिया गया, तो मैं सिर्फ उपकल्पना के ही बारे में बात करूंगा। और आ, ये मेरे लिए ज़्यादा सुविधाजनक था कि मैं स्लाइड्स अंग्रेजी में बनाऊं, तो मैंने अंग्रेजी में बनाई, लेकिन मैं बातचीत हिंदी में ही आप लोगों के साथ करने वाला हूं। तो आ, मित्रों, आ, मैं इस लेक्चर में जिन चीज़ों के बारे में आ, आपके साथ बात करना चाहता हूं वो ये कि उपकल्पना और रिसर्च डिजाइन प्रविधि, इनमें एक पारस्परिक संबंध है। दरअसल मैं ये कहना चाहता हूं मुख्य रूप से कि अच्छी रिसर्च का संबंध इस बात से है कि उसमें जो रिसर्च के डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं, रिसर्च क्वेश्चंस हैं, हाइपोथेसिस हैं, डिजाइन है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क है, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस है अगर क्वांटिटेटिव वर्क है, और फिर फाइंडिंग्स है और कंक्लूजन है, उनमें एक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए।
जो अक्सर देखने को नहीं मिलती। तो हाइपोथेसिस का संबंध रिसर्च डिज़ाइन से है और वो कैसे वो मैं अगली स्लाइड में बताऊँगा। दूसरा ये कि हाइपोथेसिस है क्या और हाइपोथेसिस को कैसे बनाते हैं, हाइपोथेसिस कितने होने चाहिए, हाइपोथेसिस टेस्टिंग के बाद क्या किया जाता है और फिर फाइंडिंग्स एंड कंक्लूजन्स क्या है। तो आ, मित्रों, रिसर्च डिज़ाइन की जब बात आती है तो मेरी दृष्टि से मुख्य रूप से ये पाँच तरह के रिसर्च डिज़ाइन सोशियोलॉजी में देखने को मिलते हैं। एक को हम हम कहते हैं अन्वेषणात्मक या एक्सप्लोरेटरी। दूसरे जिस ज़्यादातर जो लोग क्वालिटेटिव काम करते हैं, एंथ्रोपोलॉजिकल काम करते हैं, इन डेप्थ काम करते हैं, तो वो अभी किसी ने थिन और थिक डिस्क्रिप्शन की बात की थी, ये सब क्वालिटेटिव के अंदर आता है जिसमें शब्दों का विश्लेषण किया जाता है, अंकों का नहीं। यहाँ <clears throat> दूसरा रिसर्च डिजाइन है डिस्क्रिप्टिव, जिसमें हम फैक्ट्स कलेक्ट करते हैं, हार्ड फैक्ट्स। तीसरा एक्सपेरिमेंटल या साइंटिफिक। चौथा जो शुद्ध रूप से एक्सपेरिमेंटल नहीं है लेकिन एक्सपेरिमेंटल डिजाइन की एक्सपेरिमेंटल प्रविधि की आ, कुछ आ, के कुछ नियमों को मानता है, और फिर ग्राउंडेड थ्योरेटिकल अप्रोच। जहाँ तक एक्सप्लोरेटरी डिजाइन की बात है, आ, मैं जानबूझ के ये बातें आपसे कहना चाहता हूँ क्योंकि जब मैं पीएचडी थीसिस देखता हूँ या जो पेपर्स मेरे पास रिव्यू के लिए आते हैं, विशेषकर हिंदी में, आ, तो उनको पढ़ के बहुत दुख होता है। कई बार ऐसा देखने को आता है कि वो कह रहे हैं हम एक्सप्लोरेटरी डिजाइन यूज कर रहे हैं और उसमें हाइपोथेसिस भी लिख दिया रिसर्च क्वेश्चन में। पहली बात तो यही नहीं पता होता कि ऑब्जेक्टिव्स और रिसर्च क्वेश्चन में क्या फर्क है और हाइपोथेसिस क्या है। अगर आप एक्सप्लोरेटरी आपने शब्द इस्तेमाल कर लिया, आप एक्सप्लोरेटरी डिजाइन यूज कर रहे हैं, तो मान लीजिए कि आप आ, किसी हाइपोथेसिस को नहीं टेस्ट कर रहे। हाँ, आप अपने थ्योरेटिकल लेंसेज को मेंशन कर सकते हैं कि आप फेमिनिस्ट लेंस में काम कर रहे हैं, मार्क्सिस्ट लेंस में काम कर रहे हैं, वो सब कह सकते हैं, लेकिन आप हाइपोथेसिस टेस्ट नहीं करते और उसमें हाइपोथेसिस लिखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आप ये कहते हैं आपका क्वालिटेटिव रिसर्च डिजाइन है और फिर भी हाइपोथेसिस लिखते हैं तो आप एक गलती करते हैं। आपने कभी सोचा कि M N Srinivas, G S Ghurye, Robert Redfield, इन लोगों के हाइपोथेसिस क्या थे? कुछ बनाए ना, लिखा कुछ अपनी किताब में? आ, क्योंकि हाइपोथेसिस की जरूरत ही नहीं है। क्वालिटेटिव रिसर्च में हाइपोथेसिस नहीं होने चाहिए।
और उसके बाद जब डेस्क्रिप्टिव रिसर्च की बात आती है, जिसका मैं उदाहरण इस तरह से दे सकता हूँ कि भारत की जो जनगणना होती है, या अभी कुछ दिनों पहले कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल न्यूट्रिशन सर्वे हुआ भारत सरकार द्वारा, या national sample survey organisation consumption के, एम्प्लॉयमेंट के, माइग्रेशन के, हेल्थ के, ये सब सर्वेज करता रहता है, या एनएफएचएस के सर्वे हैं, इसमें कहीं भी हाइपोथेसिस देखने को नहीं मिलता। तो अगर आपका डिस्क्रिप्टिव डिजाइन है तब भी कोई हाइपोथेसिस की जरूरत नहीं है, सिर्फ वो क्वेश्चन चाहिए जिन पे कि आप डेटा कलेक्ट करने वाले हैं, आंकड़ों को किन विषयों पर एकत्रित करना, तो वो भी बहुत सोच समझ के कई वर्कशॉप ऑर्गेनाइज करके कई साल के चिंतन के बाद भारत सरकार ये तय करती रजिस्ट्रार जनरल के सेंसस में इस बार कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। कोई हाइपोथेसिस नहीं होता, क्वेश्चन एज पे क्वेश्चन होगा, जेंडर पे होगा, शिक्षा पे होगा, माइग्रेशन पे होगा, फर्टिलिटी पे होगा, डिसेबिलिटी पे होगा, या क्या नहीं होगा। कुछ क्वेश्चन जोड़े जा सकते हैं, कुछ हटाए जा सकते हैं, क्वेश्चन चाहिए। आ, कोई इसमें हाइपोथेसिस, हाँ ये अलग बात है कि जब डेटा आ जाता है, जैसे एनएफएचएस का डेटा जब आ गया तो आप बहुत सारे स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स ऐसे हैं जिन्हें लगा के आ, आ, एक तरह से कारकों का अध्ययन कर सकते हैं कि डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू हिंसा के प्रमुख कारण क्या हो सकते हैं, मालन्यूट्रिशन के प्रमुख कारण क्या हो सकते हैं, वो अध्ययन कर सकते हैं। लेकिन आप हाइपोथेसिस टेस्ट नहीं करते। हाइपोथेसिस टेस्ट आप तभी करते हैं जब आप कोई एक्सपेरिमेंटल डिजाइन या कोसाई एक्सपेरिमेंटल डिजाइन प्रयोग में लाने वाले हो। कई बार आ, कई बार क्या सोशियोलॉजी में एक्सपेरिमेंटल डिजाइन के बहुत ज़्यादा उदाहरण नहीं मिलते। हम लोग या तो एक्सप्लोरेटरी वर्क करते हैं या डिस्क्रिप्टिव वर्क करते हैं, तो इसका मतलब हाइपोथेसिस की जरूरत ही नहीं। फिर साइंटिफिक डिजाइन जब हम नहीं कर पाते, लेकिन स्टैटिस्टिकल मेथड्स लगा के वो लाभ प्राप्त कर सकते हैं आंकड़ों से, जो कि एक्सपेरिमेंटल डिजाइन में होता है। आजकल एक नया ट्रेंड शुरू हुआ, भारत में भी अभी हुआ, विदेशों में तो आजकल बहुत सारे पेपर लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज पे ही छपते हैं, जिसका मतलब ये कि समय के साथ, समय के दो तीन चार पांच बिंदुओं पर आंकड़ों को एकत्रित करना, उसको लॉन्गिट्यूडनल स्टडी कहते हैं। भारत में एक प्रमुख लॉन्गिट्यूडनल स्टडी लासी अभी शुरू हुई है, जिसमें कि 45 साल से अधिक के लोगों और उनके पति पत्नियों, उनसे हर तीन साल पर डेटा कलेक्ट किया जाएगा। सामाजिक आर्थिक स्थिति, परिवार, मेंटल हेल्थ और घरेलू स्थिति, आय के साधन, वो लॉन्ग तो लॉन्गिट्यूडनल स्टडी के माध्यम से भी हम बहुत सी बातें कह सकते हैं, कार्य कारण के बारे में कुछ बता सकते हैं, आ, और उसको हम कोसाई एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कह सकते हैं।
जहाँ तक ग्राउंडेड थ्योरी की बात आती है तो ग्राउंडेड थ्योरी में आ, भी हाइपोथेसिस नहीं होता। ग्राउंडेड थ्योरी में हम शुरू करते हैं, कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, डेटा फिर जो डेटा हमको मिला उससे हम बातें करते हैं, उस डेटा को बार बार पढ़ते हैं, बार बार पढ़ते हैं। हो सकता है कि एक दो महीना आप जो आपके पास आंकड़े उपलब्ध हैं उनसे बातें करते हुए बिता दें। तब आपके दिमाग में जो प्रश्न आते हैं, जो अवधारणाएँ आती हैं, जो विचार आते हैं, उनको लेके आप फिर आ, आपके नए प्रश्न उत्पन्न होते हैं और आप फिर से आंकड़े एकत्रित करते हैं। इन आंकड़ों को एकत्रित करते समय आप कुछ उपकल्पनाएँ भी बना सकते हैं। उन उपकल्पनाओं को टेस्ट करने के लिए, उनका परीक्षण करने के लिए आप फिर आंकड़ों का सहारा लेते हैं, फिर विचार आते हैं, फिर क्वेश्चंस आते हैं, फिर हाइपोथेसिस या उपकल्पनाएँ बनती हैं और फिर आप आंकड़े, ये प्रोसेस तब तक चलता रहता है जब तक कि रिसर्च को, रिसर्चर को ये ना लगे कि अब उसके पास जानने के लिए कुछ नया नहीं बचा है और उसके पास कोई ऐसी चीज आ गई है जो एकेडमिशियंस, शिक्षाविदों, प्लानर्स, योजनाकारों और एक्टिविस्ट, जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, सामाजिक रूप से आ, आ, कार्य कर रहे लोग हैं, वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, एनजीओज हैं, सिविल सोसाइटी एक्टर्स हैं, कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके किसी के काम की कोई चीज मिल जाए। अब ये हाइपोथेसिस है क्या? हाइपोथेसिस एक मान्यता है जो आप साइंटिफिकली डिजाइंड स्टडी में टेस्ट करना चाहते हैं, और साइंटिफिक स्टडी में आप तभी टेस्ट कर सकते हैं जब आप उन सारे तत्वों को अलग कर दें जो आपके संबंध को, कार्य कारण के संबंध को प्रभावित कर सकते हैं, जिनको हम मीडिएटर्स, मॉडल, जैसे अगर हम इस बात का अध्ययन करें कि शिक्षा और परिवार के आकार में कोई संबंध है क्या, तो और हम एक्सपेरिमेंटल डिजाइन यूज करते हैं, तो हमें इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि जो हमारी फाइंडिंग्स हैं वो फाइंडिंग्स दरअसल शिक्षा और फैमिली साइज, परिवार के आकार के संबंध को ही दिखाएं, और परिवार के आकार के जो दूसरे कारण हो सकते हैं, जैसे आमदनी है, इनकम है, धर्म है, जाति है, अर्बन रूरल रेजिडेंस है, ये और तमाम फैक्टर्स हैं, वो उसको प्रभावित ना करते हो, तभी सही मायने में एक्सपेरिमेंटल डिजाइन हम कहेंगे कि हमने इस्तेमाल किया। हाइपोथेसिस बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, अनएम्बिगुअस होना चाहिए और जस्टिफाइबल होना चाहिए। तो, ये हाइपोथेसिस ऐसे किसी भी सत्य के बारे में हो सकते हैं जो कि आप जनसंख्या के बारे में जानना चाहते हैं। इसका मतलब ये भी है कि हाइपोथेसिस टेस्टिंग तभी लागू होती है जबकि आपके आंकड़े सैंपल सर्वे न्यादर्श के आ, सर्वेक्षण से आ रहे हों। अगर आप सेंसस की स्टडी कर रहे हैं, अगर आप एनएफएचएस की स्टडी कर रहे हैं, एनएसएसओ के डेटा की स्टडी कर रहे हैं, एसआरएस के डेटा की स्टडी कर रहे हैं, तब आप कोई हाइपोथेसिस नहीं बनाते। और हाइपोथेसिस ये भी प्रदर्शित करते हैं कि आप जिस विषय में काम कर रहे हैं उसमें कोई वाद विवाद है, एक लंबा वाद विवाद है, कुछ कॉन्ट्रडिक्शन हैं, विरोधाभास हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे एक हाइपोथेसिस हो सकता है कि जो कैंसर पेशेंट्स हैं उनमें 80 परसेंट ऐसे हैं जिन्होंने कभी ना कभी धूम्रपान किया है, या दिल्ली दिल्ली में स्लम एरियाज में एवरेज परिवार का आकार, मतलब जिसको हम बच्चों की संख्या कहते हैं, वो चार है। या एक हाइपोथेसिस ये हो सकता है कि मेडिटेशन सेशन, ध्यान के सत्र जो है वो मनुष्य में चिंता या एंजाइटी के स्तर को कम करते हैं। जो स्टेटमेंट्स ऐसे हों कि जिसके बारे में एक एक ही मान्यता, सब लोग एक जैसी चीज मानते हैं, उसको हम हाइपोथेसिस नहीं कह सकते। आज अगर हम ऐसी स्थिति में आ गए कि आ, आ, ऐसी मान्यता, सब लोग ऐसा मानते हैं कि योग करने से शारीरिक रूप से लाभ होते हैं, तो ये कोई हाइपोथेसिस नहीं हो सकता आपकी रिसर्च का कि योग और शारीरिक लाभों में क्या संबंध या कोई संबंध है या नहीं। आ, और आ, मैं कहूँगा कि हाइपोथेसिस में आप वेग टर्म, बहुत ज़्यादा सैद्धांतिक शब्दों, टर्म्स को अवॉइड करिए आपको, क्योंकि हाइपोथेसिस आंकड़ों के आधार पर आपको उसका परीक्षण करना है, तो ऐसे शब्द, ऐसे टर्म्स ही आने चाहिए, ऐसे ऐसे इस रूप में उसको ऐसे वाक्य में लिखा जाना चाहिए हाइपोथेसिस कि जिन पे व्यवहारिक रूप से आंकड़ों का आंकड़ों का को संग, संग्रहित करना संभव हो। आ, ऐसे टर्म्स का प्रयोग ना करें जो विभिन्न थ्योरेटिकल सैद्धांतिक पृष्ठभूमियों में, सैद्धांतिक विचारधाराओं में अलग अलग अर्थ रखते हों। जैसे कि उदाहरण के तौर पे मान लो मैं एक हाइपोथेसिस बताऊं, बनाऊं कि post modernity among youth, for does post modernity lead to higher aspirational income among youth working in coal mines. अभी कुछ दिनों पहले मैं कोल माइंस के एक वर्कशॉप से लौट के आ रहा हूँ, तो ये मेरे दिमाग में कल एग्जाम्पल देते हुए ये आ गया, लेकिन कोई कोई और भी हो सकता है कि क्या देखिए, यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि ना तो पोस्ट मॉडर्निटी ठीक से डिफाइंड है जिसपे कि आंकड़े एकत्रित किए जाए। आप पोस्ट मॉडर्निटी पे आंकड़े नहीं एकत्रित कर सकते। आप एस्पिरेशनल इनकम पर सीधे सीधे आंकड़े नहीं एकत्रित कर सकते, तो फिर यह हाइपोथेसिस भी नहीं हो सकता। सरल शब्दों का प्रयोग करें। वेल्थ की जगह या रिचनेस की जगह समृद्धि, समृद्धि की जगह आय शब्द का इस्तेमाल करें। दूसरे आ, सारे हाइपोथेसिस रिसर्च के इंटरेस्ट के नहीं होते। हाइपोथेसिस वही इंटरेस्ट के होते हैं जो साइंटिफिक हाइपोथेसिस। और कार्ल पॉपर ने अपने एक ग्रंथ में बताया कि हम उन्हीं को साइंटिफिक हाइपोथेसिस कहेंगे जिन्हें सैद्धांत, जिन्हें आंकड़ों के आधार पर त्यागा जा सकता है, जिनका त्याग किया जा सकता है, फॉल्सिफिकेशन, उनको झूठा सिद्ध किया जा सकता है, उसी को हम हाइपोथेसिस कह सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर ईश्वर L G B T Q community का है, मतलब समलैंगिक है या ट्रांसजेंडर है या क्वीर है, क्या ईश्वर ऐसा है? ये कोई हाइपोथेसिस नहीं हो सकता, क्योंकि आंकड़ों के आधार पर इस उपकल्पना को आप नहीं त्याग सकते। सिर्फ उन्हीं हाइपोथेसिस को हम हाइपोथेसिस कह सकते हैं जिन्हें आंकड़ों के आधार पर त्यागना संभव हो। और आ, तो हम थ्योरी से शुरू करते हैं, सिद्धांत से शुरू करते हैं, उपकल्पनाएं बनाते हैं, आंकड़ों के आधार पर उनका परीक्षण करते हैं, एक्सपेरिमेंटल डिजाइन या कोसाई एक्सपेरिमेंटल डिजाइन या लॉन्गिट्यूडनल स्टडी यूज करते हैं, और फिर इस तरह से सिद्धांतों में बदलाव आता है। उस बदलाव के बाद अगली रिसर्च में नए हाइपोथेसिस बनते हैं। अब टेस्ट ऑफ हाइपोथेसिस कितने तरीके के होते हैं? मैं देखता हूं कि ज्यादातर विद्यार्थी, यहाँ तक कि फैकल्टी मेंबर्स भी आ, अपने पेपर्स में नल हाइपोथेसिस देते हैं, no difference, there is no difference between this and this, और there is no relationship between this and this. वो गलत है। हमें जो अपने रिसर्च पेपर में या अपनी रिपोर्ट में जो देना है वो रिसर्च हाइपोथेसिस देना है, जो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस भी कहा जा सकता है। अब अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस भी तीन तरह के हो सकते हैं। एक वीक, अगर मैं कहूँ कि एक्स और वाई में एक संबंध है, अगर मैं कहूँ कि स्त्रियों की शिक्षा और घरेलू हिंसा में कोई संबंध है, तो ये एक कमजोर हाइपोथेसिस है, क्योंकि इससे ये नहीं पता लगता कि घरेलू हिंसा महिलाओं की शिक्षा का कारण है या महिलाओं की शिक्षा के कारण घरेलू हिंसा में कमी हो रही है। इससे अच्छा हाइपोथेसिस होगा मॉडरेट, जिसमें आप ये भी बता सकते हैं कि क्या कॉज है और क्या इफेक्ट है। जे अगर हम ये कहें, बजाय कहने की कि शिक्षा और घरेलू हिंसा में संबंध है, हम ये कहें कि महिलाओं में शिक्षा के सुधार होने से घरेलू हिंसा पर प्रभाव पड़ता है, तो ये एक बेहतर हाइपोथेसिस होगा। और सबसे अच्छा हाइपोथेसिस होगा स्ट्रॉन्ग, जिसमें हम ये भी बता सकते हैं कि न केवल क्या कारण है, क्या परिणाम है, बल्कि वो प्रभाव कितना प्रभावशाली है कि महिलाओं में शिक्षा के स्तर बढ़ने से घरेलू हिंसा को कम करने में बहुत अच्छे परिणाम देखने में आते हैं। ऐसा एक आप हाइपोथेसिस आप बना सकते हैं। अपनी रिसर्च में आप स्ट्रॉन्ग हाइपोथेसिस को ही रखें, नल हाइपोथेसिस तो कभी भी ना दें, क्योंकि नल हाइपोथेसिस केवल स्टैटिस्टिकल पर्पजेस से रिजेक्ट करने के लिए बना होता है और उसके रिजेक्शन से ये नहीं पता लगता कि कौन सी बात सही है। अगर आप नल हाइपोथेसिस लिखते हैं कि शिक्षा और घरेलू हिंसा में कोई संबंध नहीं है और ये रिजेक्ट हो गया, तो इसका क्या मतलब निकला? कुछ भी नहीं निकला, क्योंकि ना तो ये पता लग रहा है कि घरेलू हिंसा से शिक्षा में सुधार होता है, ना ये पता लग रहा है कि शिक्षा के बढ़ने से घरेलू हिंसा में कोई परिवर्तन आता है, और ना कितना इम्पैक्ट है, हाई है लो है, वो पता लगता है। तो आपको अपनी रिसर्च में एक स्ट्रॉन्ग हाइपोथेसिस लेके चलना चाहिए। मैं फिर रिपीट करूँगा कि अगर आप क्वालिटेटिव रिसर्च कर रहे हैं या डिस्क्रिप्टिव रिसर्च कर रहे हैं तो हाइपोथेसिस मत दीजिए। हाइपोथेसिस का देना ये बताता है कि आपको अनुसंधान के बारे में अच्छी जानकारी नहीं है। अच्छा, ये सोर्सेज ऑफ हाइपोथेसिस क्या है? हाइपोथेसिस आते कहाँ से? वो शून्य से नहीं आते, आसमान से नहीं टपकते, लिटरेचर पढ़ने से आते। आप अपने फील्ड में लिटरेचर पढ़ते हैं उससे आते हैं। आप अपने फील्ड में जो लास्ट पेपर आपने पढ़ा होगा, पिछला जो शोध पत्र पढ़ा किसी अच्छे जर्नल में, एक कैटेगरी जर्नल में मैं कहूँगा, मैं ये यूजीसी केयर जर्नल की बात नहीं करूँगा क्योंकि उनमें से बहुत सारे तो बहुत ही निम्न कोटि के हैं और उनका उनमें पेपर छपाने का कोई महत्व भी नहीं है, सिवाय इसके कि आपका सीवी बेहतर हो जाए अपॉइंटमेंट्स और प्रमोशंस के लिए। और जो प्रिवेलिंग थ्योरीज हैं, वैज्ञानिक समुदाय में किसी समय में कुछ थ्योरीज का ज़्यादा चलन होता है, उनके हिसाब से भी उपकल्पनाएं प्रभावित होती हैं। और पुरानी थ्योरीज और जो कैसे वो प्रोसेसेस क्या है वैलिडेशन फॉल्सिफिकेशन के, उनसे भी आपकी उपकल्पना प्रभावित होती है। और फिर जो आपके विषय के विशेषज्ञ हैं, आप अपने विषय अपने सुपरवाइजर से बात करिए। अगर आपका सुपरवाइजर विशेषज्ञ नहीं है तो आपके विषय में जो विशेषज्ञ हैं उनसे बातें करिए, ईमेल पे बातें करिए, कभी हो सकता है तो मिल के आइए, या उनके फ़ोन पे अगर उनका मोबाइल नंबर मिल जाए, फ़ोन नंबर मिल जाए। बहुत सारे विद्यार्थी हैं जो मुझसे फ़ोन पे बातें करते रहते हैं, बातें करिए और इस तरह से आप अपना आ, अपनी उपकल्पनाओं का निर्माण कर सकते हैं।
पोस्ट फैक्टो एनालिसिस रिसर्च यही नहीं रुक जाती कि आपने हाइपोथेसिस टेस्ट कर लिया। मान लो आपने कुछ ऐसा देखा, आपने ये देखा कि दो या तीन या चार ग्रुप्स में कोई चीज़ को कंपेयर किया, तुलनात्मक अध्ययन किया, आपने एजुकेशन की चार पाँच कैटेगरीज ली और धार्मिकता की भी कुछ कोई इंडेक्स, कोई स्कोर बनाया और आपने फैक्ट एनालिसिस ऑफ वेरिएंस लगा के ये देख लिया कि हमारा नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो गया। मतलब कहने का ये है कि रिजेक्ट हो गया का कि विभिन्न समूहों में धार्मिकता का स्तर अलग है। तो अब आप उनमें से दो दो तीन तीन दो ग्रुप ले, कोई से दो ग्रुप लेके फिर फर्दर एनालिसिस आगे फिर विश्लेषण कर सकते हैं कि अगर रिजेक्ट हुआ है, हमारा हाइपोथेसिस रिजेक्ट हुआ है, तो इन दो ग्रुप्स की वजह से है या दूसरे दो ग्रुप्स की या तीन ग्रुप्स या चार ग्रुप्स की वजह से है। इसी तरह से अगर हाइपोथेसिस रिजेक्ट नहीं हुआ है तब भी ये संभव है कि दो तीन ऐसे ग्रुप हों जो आपस में सिग्निफिकेंटली डिफर करते हैं। आ, फिर ये ध्यान रखिए कि जो आपने हाइपोथेट हाइपोथेसिस टेस्ट किया, उपकल्पना का जो परीक्षण किया उचित सांख्यिकीय प्रणालियों के द्वारा, टी एफ पी आर ये सब आप जानते हैं, काई स्क्वायर, पाथ कोएफिशिएंट, तो ये आपकी फाइंडिंग्स हैं, ये आपके कंक्लूजन निष्कर्ष नहीं हो सकते रिसर्च के। एक्चुअली वास्तव में हम ये कह सकते हैं कि हर एक अच्छी रिसर्च कुछ थ्योरेटिकल प्रश्नों, कुछ सैद्धांतिक प्रश्नों से शुरू होती है, उसके बाद हम उपकल्पनाएँ बनाते हैं, फिर आंकड़े एकत्रित करते हैं, फिर सांख्यिकीय प्रणाली से उन उपकल्पनाओं को टेस्ट करते हैं और फिर उस, उससे हमको कुछ P values, correlation coefficient, chi square ये मिलते हैं जिनका सिग्निफिकेंस मिलता है, और उसके आधार पर फिर हम वापस जो सैद्धांतिक प्रश्न लेके शुरू में चले थे, अब हमें उनके बारे में क्या कहना है उस पर आते हैं और वो हमारा रिसर्च का निष्कर्ष होता है। इसीलिए मैंने एक स्लाइड में ये भी कहा था कि अगर किसी विषय में मतैक्य है, वैज्ञानिकों में या समाज वैज्ञानिकों में मतैक्य है, मतभेद नहीं है, तो वो रिसर्च का अच्छा विषय नहीं हो सकता। जैसे कि अगर इस बारे में सभी लोग मानते हों कि जैसे जैसे स्त्रियों की शिक्षा में सुधार होगा तो वैसे ही वैसे हमारा फर्टिलिटी रेट या हमारे महिला, हमारा जो जन्म दर है वो कम होने लगेगा, तो ये कोई आज रिसर्च का विषय नहीं हो सकता। रिसर्च का विषय तभी, उपकल्पनाएँ तभी बनाई जा सकती हैं जबकि कुछ रिसर्चेज बता रही हों कि महिलाओं में शिक्षा का स्तर बढ़ने से जन्म दर में कमी आती है, और कुछ रिसर्च ये बता रही हों कि शिक्षा का स्तर बढ़ने से जन्म दर भी बढ़ता है।
अगर ऐसा ऐसा मतभेद आपको लिटरेचर में, साहित्य में देखने को नहीं मिलता तो ऐसी कोई, ऐसे किसी प्रश्न पर रिसर्च नहीं की जा सकती। तो अब आप अंत में जो आपकी फाइंडिंग्स हैं उनको डिस्कस करिए। और जो कुछ भी आप इस, जो कुछ भी आप कर रहे हैं, अगर आप पी वैल्यू निकाल रहे हैं तो उसको ठीक, उसके प, उसका पता होना चाहिए कि पी वैल्यू है क्या। आज ऐसा कुछ फ़ैशन में देखने आ, में आता है कि सब लोग कुछ हाइपोथेसिस लिख दो, कुछ पी वैल्यू लगा दो, कुछ कर दो, कुछ कर दो, और उनको पता भी नहीं होता कि पी वैल्यू क्या। मैं आ, आपको आश्चर्य होगा ये जान के, लेकिन मैं सही बात बता रहा हूँ कि एक मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसोरियल पोजीशन के एक इंटरव्यू में बैठा हुआ था और उसने अपनी थीसिस दिखाई और एक महिला थी और उसने, मैं इतना टाइम तो होता नहीं कि ठीक से पढ़ लो थीसिस को सिलेक्शन कमेटी में, तो लेकिन मेरी निगाह कुछ पी वैल्यू पे चली गई और एक पी वैल्यू मैंने देखा कि फाइव पॉइंट समथिंग थी। तो मैंने उससे पूछा, वो ऑलरेडी एसोसिएट थी, प्रोफेसर के लिए उसने अप्लाई किया था। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये बताइए कि पी वैल्यू फाइव हो सकती है? तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर मैंने खुद ही उसको बताया कि पी का मतलब एक प्रोबेबिलिटी है और प्रोबेबिलिटी ज़ीरो से कम नहीं हो सकती और एक से ज़्यादा नहीं हो सकती। आपकी प्रोबेबिलिटी पाँच से ज़्यादा कैसे आ गई? तो उसने कहा सर ये तो यूनिवर्सिटी के गेट पे बहुत सारी दुकानें जहाँ एस पी एस एस वगैरह लगाए जाते हैं, हमारे जीजा जी एस पी एस एस लगा के आए थे और उन्होंने जो जो रिजल्ट्स आए वो हमने इस थीसिस में लिखे हैं। ये बिल्कुल ये बहुत ही गलत बात है। आप चाहे थोड़ा काम करो चाहे ज़्यादा काम करो, आ, आपको पता होना चाहिए कि आप क्या काम कर रहे हैं। आ, तो मैं ये बता रहा था कि फाइंडिंग्स और कंक्लूजन में क्या फ़र्क है, और जैसे ऑड्स रेशियो या chi square is statistically significant at p equal to point one five seven, इसको आप फाइंडिंग्स कह सकते हैं, लेकिन निष्कर्ष इस बात को कहेंगे कि <clears throat> income और मेंटल डिसऑर्डर्स में कोई संबंध हमको देखने को नहीं मिलता। इस पी वैल्यू के आधार पर, P is your finding, statistical findings are findings, और कंक्लूजन हमेशा थ्योरेटिकल होगा। और ये रिसर्च तभी होगी जबकि कुछ स्टडीज़ ये बता रही हूँ कि इनकम का मेंटल डिसऑर्डर से संबंध है और कुछ स्टडीज़ बता रही हूँ कि इनकम का मेंटल डिसऑर्डर से संबंध है। वास्तव में जो आपकी थीसिस है वो ढाई सौ तीन सौ पेज का डॉक्यूमेंट नहीं है, बल्कि किसी ऐसे विषय में जिसमें कि कोई विरोधाभास चल रहा है, उस विरोधाभास में आपकी स्थिति क्या है, आपकी पोजीशन क्या है, आपका वक्तव्य क्या है, वो पीएचडी थीसिस है, वो आपकी वो आपका रिसर्च का कंट्रीब्यूशन है, योगदान है। और अगर कोई कंट्रोवर्सी है ही नहीं, कोई विवाद है ही नहीं, तो फिर अच्छी रिसर्च की नहीं जा सकती। मैंने सोचा कि अंत में कुछ गलत हाइपोथेसिस का उदाहरण दूँ।
जैसे there is a direct relationship between income and family size, ये गलत है। गलत इसलिए है <clears throat> क्योंकि इसको आप कभी भी सिद्ध नहीं कर सकते कि ये सीधा संबंध है। साइज़ में जो रिलेशनशिप है वो आ, आ, किसी और वजह से, एजुकेशन की वजह से, अर्बन रूरल की वजह से है। इसके लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड रिसर्च डिजाइन आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, तभी आप ऐसा कह सकते हैं। तो आ, ये गलत हाइपोथेसिस का उदाहरण है। There is a high association between internet use and social capital, ये भी एक गलत उदाहरण है उपकल्पना का, क्योंकि आप ये कभी सिद्ध नहीं कर सकते कि हाई एसोसिएशन है। आप सिर्फ ये बता सकते हैं कि एसोसिएशन है या नहीं है और क्या किस चीज का कारण है। ऐसी अच्छा, education of husband and wife reduce domestic violence, पति और पत्नियों की शिक्षा डोमेस्टिक वायलेंस को कम।
सर हो सकता है लग रहा है डिस्कनेक्ट हो गए हैं। आप लोग तब तक एक दो क्वेश्चंस लिखिए यूट्यूब पे। अभी सर से क्वेश्चन, सर ने कहा था मैं अधिक से अधिक क्वेश्चंस लेना चाहूँगा, तो आप लोग क्वेश्चंस लिख लीजिए। तब तक सर आप भी कुछ बात रखिए। एक क्वेश्चन है अगर कहिए तो आपके सामने रखा जाए।
हाँ। बताइए बताइए।
ये भी अंबेडकर साहू जी का, वैसे कुछ क्वेश्चंस पहले के भी उनमें से भी ले सकते थे।
हाँ।
सर एथनोग्राफिक अध्ययन के दौरान केस स्टडी में किन पक्षों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए? इसके अलावा स्कूल का फोकस ग्रुप्स डिस्कशन एफजीडी में किन पहलुओं को शोध में महत्व देना लाभदायक है?
जी देखिए, एथनोग्राफिक जो रिसर्च है उसके <clears throat> Sahu जी दो पक्ष हैं। एक पक्ष तो रिसर्चर के साथ जुड़ता है, जिसका आजकल काफी कुछ प्रयोग किया जाने लगा है। हम अपना एक बायोग्राफिकल आस्पेक्ट सर्च करें, जैसे हमारा अपना कास्ट का बैकग्राउंड, हमारा अपना रिलीजन का बैकग्राउंड, मेरी अपनी जीवन यात्रा, और उस जीवन यात्रा में मैंने किन किन अनुभवों को संजोया है, मेरे साथ किस किस तरह के एनकाउंटर्स हुए हैं सोशल सिचुएशंस के, उसको ध्यान में रख करके मैं अपने आप को एक रिसर्चर के रूप में कैसे एस्टेब्लिश करूँ। ये होता है जब आप अपना एथनोग्राफिक प्रोफाइल डेवलप करते हैं। उदाहरण के लिए मैं बताऊं, जैसे मान लीजिए मैं गांव में उत्पन्न हुआ और गांव के अंदर मैंने कास्ट हायरार्कीज को देखा है। अब कोई मुझसे अगर ये कहे कि भारतीय समाज लोकतांत्रिक समाज है, तो वो मेरे लिए बड़ी अटपटी बात हो जाएगी, क्योंकि मैंने जिस समाज व्यवस्था को अपने इर्द गिर्द देखा है वह संस्तरण मूलक है और वहां पर एट्रोसिटीज है। उसको ध्यान में रख करके मैं अपनी रिसर्च एक्टिविटीज को आगे ले जाता हूँ। जहां तक एरिया के अंदर सवाल है एथनोग्राफी का, मुझे लगता है कि वो एथनोग्राफिक रिसर्च हमारी सोशियो कल्चरल मैपिंग के साथ शुरू होनी चाहिए। हम उस क्षेत्र के अंदर एक सामाजिक सांस्कृतिक मानचित्रीकरण करें और उसके साथ साथ बेस लाइन सर्वेक्षण के माध्यम से हम उस क्षेत्र की समूची विशेषताओं को जानने का प्रयास करें, फिर अपने एथनोग्राफिक प्रोफ़ाइल को उस क्षेत्र के एथनोग्राफिक डायमेंशंस के साथ अगर हम जोड़ पाएँगे तो मुझे लगता है कि हमारा अपना अनुसंधान ज़्यादा उपयोगी हो सकता है समाजशास्त्रीय दृष्टि से। ये एक पक्ष है और इसलिए मुझे लगता है कि आजकल हम जो लोग रिसर्चेस को मूल्यांकित कर रहे हैं, डिजर्टेशंस को, उसमें हर रिसर्चर अपनी एक जीवन यात्रा को शामिल करते हुए और उस क्षेत्र के एथनोग्राफिक प्रोफ़ाइल को प्रेजेंट करता है। बिना एथनोग्राफिक प्रोफ़ाइल और बिना ethnographic based socio cultural mapping के मुझे लगता है क्वालिटेटिव रिसर्च की पॉसिबिलिटी नहीं है।
हाँ thank you sir. Sir बीच में कनेक्ट भी हुए लेकिन फिर हमें लग रहा नेटवर्क इशू है। हम लोग एक दो क्वेश्चन सर लेते हैं, आप जितना भी हेल्प करें।
हाँ बिल्कुल।
एक है चंदर वर्मा, इनका क्वेश्चन था बेसिकली श्रुति मैम से भी था, बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, हम लोग स्टूडेंट्स के लिए पॉइंट ऑफ व्यू ही है। तो थीसिस में समरी लिखने के लिए किन किन बातों का क्या ध्यान रखना चाहिए?
देखिए, थीसिस अगर डेजर्टेशन की समरी की आप बात कर रहे हैं तो डेजर्टेशन के अंदर देखिए, अभी जब श्रुति बता रही थी तो जो लास्ट वाला चैप्टर होता है, उस लास्ट वाले चैप्टर के अंदर हम कंक्लूजन एंड जर्नलाइजेशन ये दो चीजें लाते हैं, निष्कर्ष और सामान्यीकरण।
थीसिस में समरी।
एक प्रक्रिया तो ये है कि प्रत्येक चैप्टर जो आप लिख रहे हैं उस चैप्टर का अंत जब आप करें तो उसमें ही उस चैप्टर की एक समरी आनी चाहिए और उस समरी के अंदर कुछ ऐसे प्रश्न उत्पन्न किए जाने चाहिए जो प्रश्न अगले चैप्टर के आपके आधार के रूप में शुरुआत करने में योगदान करते हैं, यानी चैप्टर्स की कंटिन्यूटी। तो एक तो प्रत्येक चैप्टर की समरी और उसके साथ साथ क्वेश्चंस, ताकि हम अगले चैप्टर के साथ उसको जोड़ सकें। दूसरा ये है कि जब आप समरी का चैप्टर लिख रहे हैं यानी कंक्लूजन लिख रहे हैं तो उसमें पहले चैप्टर से लेकर के और आपने फाइंडिंग्स के पहले के चैप्टर्स तक किस तरह की एक्सरसाइजेस की हैं, क्या अटेम्प्ट किए हैं, उनका एक प्रेजेंटेशन पैराग्राफ वाइज एक दो तीन चार के हमने हर चैप्टर के अंदर ये ये पक्ष शामिल किए हैं और उसके साथ फिर आप बताएँगे उन समरी के बाद में कि आपने क्या उसके अंदर अपनी हाइपोथेसिस की टेस्टिंग की है? अगर टेस्टिंग की है तो उस टेस्टिंग के परिणाम क्या हैं? और अगर रिसर्च क्वेश्चंस हैं तो उन रिसर्च क्वेश्चंस का रिवीलेशन क्या उस समरी के आधार पर हो रहा है? उन सारी समरीज को मिला करके आपकी फाइंडिंग्स कॉन्स्टिट्यूट होंगी। फाइंडिंग जो आपकी है वो केवल आपके अनुसंधान से जुड़ी हुई है, लेकिन जैसा श्रुति भी कह रही थी और सामान्यतः सभी अनुसंधानों में होता है, आपका वह अनुसंधान व्यापक प्रक्रिया में क्या योगदान कर सकता है, क्या उससे हमारी समाजशास्त्र की किसी शाखा में योगदान हो रहा है और क्या हम उसको एक जनरलाइज्ड फॉर्म में दूसरी जगह देख सकते हैं, क्या वो कंक्लूजन, क्या वो फाइंडिंग्स दूसरे क्षेत्रों में इस्तेमाल की जा सकती हैं। अगर ऐसा है तब हम जनरलाइजेशन पर जाते हैं। एक बात जो श्रुति ने शायद नहीं की लेकिन उसका बताना बड़ा जरूरी होता है कि जब आप इस तरह की फाइंडिंग्स और जनरलाइजेशन कर रहे हैं उसके बाद में पैराडिम का फॉर्मेशन या मॉडल का फॉर्मेशन उसको करके किसी एक थ्योरेटिकल कंस्ट्रक्शन के साथ उसको जोड़ देना या अनेक थियरीज का मूल्यांकन करते हुए आगे बढ़ जाना, तब हमको लगेगा कि हमारा जो अनुसंधान है वो सोशियोलॉजिकल थियरीज में, कंसेप्चुअल फॉर्मेशन में और जो इंपीरिकल डायमेंशंस हैं उन तीनों में एक महत्वपूर्ण योगदान कर पा रहा है। ये हमको करना चाहिए। इसलिए मॉडल और थियरी बिल्डिंग और पैराडिम, मुझे लगता है कि हमारे, मैं अंशु जी, हमारे पूरी इस प्रोसेस में जो हमने बनाया है उसमें थियरी बिल्डिंग, मॉडल और पैराडिम, इनके बीच का शायद संबंध हमारे किसी लेक्चर का पार्ट नहीं है, लेकिन कोशिश होनी चाहिए कि हम इस पर भी तीनों के बीच के एक इंटरफेस को इसमें शामिल करें।
जी सर, बात सही कह रहे हैं सर। सर कही तो एक लास्ट क्वेश्चन और ले लें फिर हम लोग इसको वाइंड अप करें।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल लेना।
सामाजिक संस्थाओं में निर, निरंतर निरंतरता एवं परिवर्तन में फील्ड वर्क के अतिरिक्त और किस मेथड से अध्ययन कर सकते हैं? शोभा प्रजापति जी का है।
नहीं, फील्ड वर्क मेथड है एक कंपैरिजन। अभी लॉन्गिट्यूडनल स्टडी की बात की जा रही थी और उस स्टडी में यही होता है कि एक टाइम फ्रेम के अंदर हम उस उन्हीं सवालों को बार-बार इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं क्वेश्चंस को लाते हैं। आपने एक बहुत महत्वपूर्ण पक्ष आपने सामने रखा है अपनी फील्ड वर्क में। फील्ड वर्क आपने कर लिया तो आपके पास सामने फाइंडिंग है। जैसे मैं अपना अनुसंधान, मैंने उसके अंदर अभी अनुसंधान के बाद में, अभी रिटायरमेंट के बाद में मैंने उसको जब बुक की शेप दे रहा था तब लॉन्गिट्यूडनल डायमेंशंस पर आया। हमारे विश्वविद्यालय के अंदर 25 साल के बाद जो नए अपॉइंटमेंट हुए हैं उन्हीं नए अपॉइंटमेंट से मैंने वो सवाल पूछे जो कि अपनी रिसर्च के दौरान पूछे थे। इस तरह का एक जो एक आप लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज करते हैं, टाइम फ्रेम के साथ आगे बढ़ते चले जाते हैं, तब आपका जो फील्ड वर्क है वह फील्ड वर्क ना केवल कॉन्टिन्यूटी का डायमेंशन बताता है, बल्कि चेंज किस दिशा की तरफ़ जा रहा है और उस चेंज के संभावित परिणाम क्या हो सकते हैं, ये बता सकता है। तो क्वांटिटी और चेंज इन दोनों के बीच का संबंध है, वह इस तरह की स्टडीज़ के माध्यम से जाना जा सकता है। और आजकल जो दौर चला है ना, जेंडर स्टडीज़ का, कल्चर स्टडीज़ का, डेवलपमेंट स्टडीज़ का, इन सारी स्टडीज़ के अंदर इसी तरह के टाइम गैप के साथ में विभिन्न प्रकार के अध्ययन किए जा रहे हैं ताकि एक पूरा का पूरा परिप्रेक्ष्य आपके सामने आ सके जो सामाजिक बदलाव की पूरी प्रक्रिया को हमारे सामने दर्शाता है।
हाँ, thank you very much sir. Shweta please continue कीजिए।
Thank you sir. Rajiv sir का हमेशा ही सर हमेशा ही हमें कुछ ना कुछ सिखा ही जाते हैं। Thank you so much sir, इतना हमें प्रेरित करने के लिए, इतना हमारा प्रोत्साहन बढ़ाने के लिए।
बात।
अब मैं महिला डिग्री कॉलेज से डॉक्टर जया पांडे को मंच पर आमंत्रित करूँगी कि वो वोट ऑफ thanks deliver करें। Jaya ma'am.
Thank you Shweta मुझे इनवाइट करने के लिए। और जो पूरा का पूरा सेशन बहुत ही वैल्यूएबल रहा। थोड़ी सी बाधाएँ आई, लेकिन हमने उन सारी चुनौतियों को पार करके कर दिखाया। तो इस क्रम में सबसे पहले मैं Indian Sociological Society की president professor Maitreyi Chaudhary ma'am का बहुत धन्यवाद करती हूँ कि मैम के संरक्षण में ये सात दिवसीय दिवसीय कार्यशाला संपन्न हो रही है। साथ ही Indian Sociological Society की secretary professor Shweta Prasad ma'am का भी बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ, जिनकी वैल्यूएबल गाइडेंस इस पूरे वर्कशॉप के दौरान हमें मिल मिल रही है और मिलेगी। और अब मैं धन्यवाद करना चाहूँगी जो पूरे प्रोग्राम की कोऑर्डिनेटर है, जो पूरे हर चीज का एक क्राइसिस मैनेजमेंट कर ले जाती हैं प्रोफेसर अंशु केडिया मैम का, जो इतने सारे अलग अलग क्षेत्रों से लोगों को एक मंच पर लाने का एक बहुत ही एक चैलेंजिंग काम, एक टास्क इन्होंने जो कर दिखाया है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी। सबको जोड़ने के लिए एक सेतु का काम किया, तो मैम आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे आज के जो रिसोर्स पर्सन रहे हैं, सबसे पहले मैं प्रोफेसर श्रुति तांबे मैम का बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी कि मैम ने रिसर्च प्रॉब्लम और रिव्यू ऑफ लिटरेचर पर बहुत ही सार गर्भित व्याख्यान दिया है और बहुत सारे जो स्टूडेंट्स की क्वेरीज थी उसको मैम ने बहुत अच्छे तरीके से उनके कंसेप्ट जो है वो क्लियर किए हैं। तो thank you so much Shruti ma'am.
साथ ही हमारे जो अगले स्पीकर रहे प्रोफेसर अरुण कुमार शर्मा सर का बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी। सर ने उपकल्पना निर्माण पर अपने जो विचार साझा किए वो हमारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत मददगार साबित होंगे और वो जो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है वो आगे भी वो अपना एक देख कर उससे सीख ले सकते हैं। और जो उन्होंने सर ने बताया कि कौन सी मिस्टेक्स है जो अमूमन स्टूडेंट्स किया करते हैं वो उसको अवॉइड करेंगे। और जो हमारे आज फॉर्मली जो रिसोर्स पर्सन के रूप में नहीं थे लेकिन फिर भी पूरे प्रोग्राम में एक जिन, जिनकी प्रेजेंस एक कांस्टेंट बनी रही, प्रोफेसर राजीव गुप्ता सर का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ सर।
अरे thank you thank you
और sir का जो आ, मैंने जब भी भी लेक्चर सुने हैं सर का लेक्चर अपने आप में इतना ज्यादा वैल्यूएबल सारगर्भित तो होता ही है, लेकिन उससे कहीं भी कम जो सर की टिप्पणी होती है, जो उनके इनपुट्स होते हैं, और वो उससे कहीं भी कम नहीं होते और हमेशा एक जो तैयार रहते हैं जो स्टूडेंट्स की क्वेरीज हैं या जो फैकल्टी मेंबर्स हैं। तो सर को बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी सर आपके प्रेजेंस के लिए भी पूरे वर्कशॉप के आज के दौरान। साथ ही आज के प्रोग्राम के जो होस्ट के रूप में मैं यूपी सोशियोलॉजिकल एसोसिएशन के प्रेसिडेंट, <coughs> सेक्रेटरी और सभी मेंबर्स का बहुत बहुत धन्यवाद करूँगी। और साथ ही जो इस पूरे वर्कशॉप के हमारे सहयोगी जो संस्थाएँ, जो रीजनल सोशियोलॉजिकल एसोसिएशंस रहे हैं, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्यांचल, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड के समाजशास्त्री परिषद के सभी मेंबर्स का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और सभी ने एक मंच पर आकर जो एक साझी रूप से इस वर्कशॉप में अपनी सहभागिता सुनिश्चित की है, इससे सोशियोलॉजिकल जो फ्रेटर्निटी है उसको बहुत मजबूती मिली है। तो सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के जो इस प्रोग्राम में जो हमारे साथी रहे हैं प्रोफेसर टीबी सिंह सर का बहुत बहुत धन्यवाद। और साथ ही जो हमारे प्रोग्राम की आज की जो जो संचालन जिन्होंने किया है डॉक्टर श्वेता शुक्ला का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और हमारे आज के इस प्रोग्राम में जितने लोग शुरुआत में जो जुड़े रहे और बाद में जिन्होंने यूट्यूब पर देखा इसको लाइव स्ट्रीमिंग के दौरान, सभी सीनियर एकेडमिशियंस का, सभी टीचर्स, प्रोफेसर्स का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और हमारे उन सभी स्टूडेंट्स का जो उस पूरे कार्यक्रम में अंत तक जुड़े रहे, न केवल जुड़े रहे बल्कि पूरे उत्साह उत्साह पूर्वक उन्होंने सुना और अपने सवाल रखे। बहुत सारे लोगों के सवाल अनुत्तरित भी रह गए, लेकिन वो आगे के सेशंस में जरूर उनको हैंडल किया जाएगा या अलग से भी वो उन फैकल्टी मेंबर्स से, टीचर्स से वो कांटेक्ट करके अपनी क्वेरीज को वो पूछ सकते हैं, उनके विचार साझा कर सकते हैं।
और इस पूरे वर्कशॉप में जो भी हमारा टेक्निकल सपोर्ट जिनसे हमें मिला है, उस पूरी टेक्निकल टीम को मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और एक क्राइसिस मैनेजमेंट का जो उन्होंने दिखाया है, उसके लिए वो विशेष रूप से मैं उनकी आभारी हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। और इसके साथ ही मैं आगे के संचालन के लिए श्वेता को पुनः आमंत्रित करती हूँ। Thank you very much.